आज की क्लास में हम लोग repair और Maintenance जो आपका subject है उसका revision देखेंगे। और revision क्या, ये बहुत छोटा सा subject है। कुल मिला के जो मेन पेड course होता है उसमें भी बहुत ज़्यादा सात आठ वीडियो होंगी, उससे ज़्यादा नहीं होंगी। तो इसके revision की बहुत सारी दस बारह वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, एक वीडियो हम लोग देखेंगे और यकीन मानिए आपका revision ऐसा होगा ये सिंगल वीडियो में कि आपके पूरा कंप्लीट कर जाएंगे। मैंने पीडीएफ बना रखा है, उसी समय आपका revision कराऊंगा और उस revision में जो पीडीएफ प्रयोग हुई है उसको आप सिविल टेक के एंड्रॉइड ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं। फ्री स्टडी मटेरियल के सेक्शन में, वो कोई पेड नहीं होगा, ठीक है। तो आप आज देखेंगे और ये देखिएगा एक सिंगल वीडियो पर्याप्त होगी, पूरा वीडियो कंप्लीट करिए, एग्जाम देके आइए और बताइए कि फीडबैक कैसा रहा। फीडबैक मुझे इसी वीडियो पर चाहिए आपका, ठीक है। आइए देखते हैं कैसा आपका एग्जाम होता है इस वीडियो को देखने के बाद, कैसे हम लोग, और इसमें चैप्टर वाइज क्वेश्चंस कवर है, ठीक है। आइए देखते हैं हम लोग वन बाय वन चीजों को, ठीक है। सबसे पहला चैप्टर आपका क्या है? सबसे पहला चैप्टर जो आपका है वो है अनुरक्षण की आवश्यकता यानी नीड ऑफ Maintenance। पहला चैप्टर क्या है आपका? Need of Maintenance। अब नीड ऑफ Maintenance मतलब अनुरक्षण की आवश्यकता, यानी कोई बिल्डिंग वगैरह है उसके बनी है तो उसकी क्या अनुरक्षण यानी उसका जो Maintenance है उसको करने की क्या जरूरत है, उन उस चैप्टर में पूरा यही देखना है इस चैप्टर में। तो ये आपका पहला चैप्टर है, इसमें यही समझेंगे, वन बाय वन देखते हैं क्या क्वेश्चन इनसे आ सकते हैं और उसके क्या आंसर आपको लिखने हैं, वो सारी चीजें, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया, देखिए तो हमने क्वेश्चन लिया क्या यहाँ पे, भवनों के मरम्मत तथा अनुरक्षण की आवश्यकता एवं महत्व को समझाइए। या आपसे पूछे आवश्यकता की क्या है इसकी, या इसका क्या महत्व है, या इसके क्या लाभ हैं, ये तीनों चीजें एक ही बात हुई, आप हुई नहीं एक ही बात, लेकिन आप एक ही आंसर लिखिएगा। जब आपसे पूछा जाए कि भवनों के मरम्मत की क्या आवश्यकता है, अनुरक्षण की, या उसका क्या महत्व होता है, या इसके क्या लाभ हैं, तीनों के आंसर आपको एक ही लिख के आना है, ठीक है। आइए देखते हैं वन बाय वन क्या है। सबसे पहले देखिए यहाँ पे लाभ भी लिखा है, लाभ भी लिखा हुआ है, ठीक है ना। सबके एक ही आंसर होंगे। क्या, भवनों की संरचना को देखिए मैं पढ़ता हूं, भवनों की संरचना करने तथा संरचना मतलब बनाने, उनके निर्माण के अंतर्गत कुछ महत्वपूर्ण बातें विचारणीय होती हैं। यहाँ संक्षेप में यह बातें हैं, क्या कौन सी बातें जिनको ध्यान रखना चाहिए भवन बनाते समय। भवनों का स्थायित्व यानी स्टेबिलिटी, प्राकृतिक घटकों जैसे तापमान, वर्षा, भूकंप आदि से भवन की प्रतिरक्षा, यही वो बातें हैं जो बनते समय ध्यान रखनी चाहिए थी। भवन के भीतर उसका सुखद वातावरण, भवन के उपलब्ध स्थान का अधिकतम उपयोग और इसकी उपयोगी जीवन अवधि आदि, यह कुछ ऐसी बातें हैं जिन्हें हम भवन में सदैव बनाए रखना चाहते हैं, ठीक है, जिससे हम भवन का अधिकतम उपयोग कर सकें। इस उद्देश्य से निर्मित भवनों की मरम्मत करना मरम्मत करना और आवश्यकता अनुसार सामाजिक अनुरक्षण करना अति आवश्यक हो जाता है। अतः मरम्मत और अनुरक्षण कार्य आयोजनागत यानी प्लान्ड होने चाहिए और सामयिक यानी पीरियोडिक होने चाहिए, प्लान्ड हो और टाइम पर हो जाए। अतः आधुनिक भवनों में नियमित अंतराल पर आपका सामयिक व योजनागत अनुरक्षण पर बल दिया जाता है। अमुक भवन के निर्माण के पश्चात तत्कालीन प्रभाव से उसके अनुरक्षण का कार्य आरंभ कर देना चाहिए। मतलब बन गया तब उसका Maintenance भी समय से होने लगे। अनुरक्षण कार्य से संबंधित अभियंताओं मतलब जो इंजीनियर जो Maintenance का काम करते हैं के लिए आवश्यक है कि उन्हें भवन की सामग्री निष्पादन और भवन निर्माण के अंतर्गत अपनाए गए मानकों के संबंध में विस्तृत जानकारी हो। यानी इंजीनियर्स ऐसे होने चाहिए उसमें प्रयोग होने वाले, ठीक है ना। अब इसमें देख लीजिएगा, मुख्य बात होती है कि इसके देखिए ये बातें तो बताई गई उसके बारे में कि क्या है अनुरक्षण, क्या है ये बताया गया, वो क्यों। अब अब हम लोग टॉपिक वाइज इन बातों पर बात कर लेंगे, टॉपिक वाइज इन मुद्दों पर बात कर लेंगे कि कैसे क्या जरूरत है, मतलब जो टॉपिक जैसे वो तो बताया गया, अब उनमें टॉपिक वाइज हम लोग बात कर लेंगे कि क्या क्या उसमें फायदे हो रहे हैं। तो देखिए परिस्थितियों में देखिए बहुमंजिला भवनों में लिफ्ट से चढ़ने उतरने की व्यवस्था होती है। लिफ्ट यदि किसी कारणवश खराब हो जाए तो वहां रहने वालों के लिए असुविधाजनक हो जाता है, तो फिर Maintenance नहीं चाहिए। जब लिफ्ट खराब होगी तो कैसे ठीक होगी, समय समय पर उसकी जांच करनी और Maintenance करना। अनुरक्षण में कमी के कारण यदि विद्युत सप्लाई असफल होती है तो अस्पताल में विशेषकर ऑपरेशन के दौरान मरीज के जीवन का जोखिम हो जाता है। यानी ये सब ये कारण हैं जिनकी वजह से आपको क्या करना चाहिए, Maintenance करना चाहिए। और क्या कारण है, सूक्ष्म यंत्रों पर कार्यरत प्रयोगशालाओं में, मतलब ऐसे जो आपके लैब हैं उनमें यदि कोई काम चल रहा है तो उस समय क्षरण, सीपेज आदि के कारणों से प्रयोगों के शुद्ध परिणाम नहीं प्राप्त होते हैं। ये सब वो कारण हो जाते हैं साइंटिफिक रीजन जिनकी वजह से बिना किसी भेदभाव के समय समय पर मशीनों की चाहे संरचनाओं की, आप तो बिल्डिंग का repair और Maintenance पढ़ रहे हैं, जबकि repair और Maintenance सबके लिए होता है, ठीक है। तो ये वो पॉइंट्स हो गए जिनके लिए आप क्या करेंगे, Maintenance करेंगे। समय समय पर Maintenance करने से ही इनकी लाभकारी है। देख लीजिए क्या है, अभी समझ में आ जाएगा। अनुरक्षण के उद्देश्य, वही वाला जो क्वेश्चन पीछे था उसी के बारे में, उसी का आंसर ये भी है एक्चुअली, इसी के आंसर को बढ़ा चढ़ा के भी बोला गया। जैसे बोला गया साफ सुथरा शब्दों में क्या कि अनुरक्षण के उद्देश्य समझाए, उद्देश्य या लाभ, मैं उसी के कई आंसर दे रहा हूं, जितना आपको याद रह जाए उतना इंक्लूड करिए, जितना याद रह जाए उतना इंक्लूड करिए। थ्योरेटिकल subject है, आप जो जानते हैं मैं बस उसी को रिवाइज करा रहा हूं, ठीक है। उत्तर, अनुरक्षण के उद्देश्य क्या है, भवनों का निर्माण उसमें आवास करने वाले व्यक्तियों की सुविधा व सेवाओं को दृष्टिगत रखते हुए किया जाता है। भवन की सुविधाओं व सेवाओं को बनाए रखना अनुरक्षण के उद्देश्य है। भवन में रहने वाले तथा उसमें कार्यरत व्यक्तियों की सुरक्षा भी अनुरक्षण के उद्देश्यों में शामिल है। अब अनुरक्षण के लिए क्या उद्देश्य है, वन बाय वन पॉइंट्स दिए गए हैं, इन पॉइंट्स को ध्यान सुन लीजिएगा। जैसे वो तीन पॉइंट कवर किए, भवनों की संरचना और उनकी सेवाओं को उनके मूल मानकों के अनुसार बनाए रखना, पहले भवन बने थे तो जैसे बने थे, जिस उद्देश्य के लिए बने थे, जो उनके मानक थे वही बने रहे। जैसे पहले बिल्डिंग में लोग खेल कूद सकते थे और टहल घूम सकते थे, उसके बाद ऊपर जिम का क्लास भी चल रहा था, इंस्ट्रूमेंट भी पटके जा रहे थे, मशीनें पटकी जा रही थी, चल रहा था। समय के साथ भी वो ऐसा कर पाए बिल्डिंग, उसके लिए उस समय समय पर उसकी Maintenance जरूरत है। यानी अपनी क्या बोला गया है कि उनकी सेवाओं को उनकी मूल मानकों के अनुसार, मूल मानक मतलब जैसे शुरू में था उसी के अनुसार वो प्रयोग किया जा सके, इसके लिए जरूरी है Maintenance. भवनों को सुदृढ़ व स्वस्थ कंडीशन में अच्छी सेवा के लिए बनाए रखना, ये भी एक कारण है या लाभ है Maintenance का। Maintenance से क्या लाभ है? Maintenance करने से, अब बोलेगा कि Maintenance से लाभ बताइए, तो इसी को लिखने का तरीका बदलेंगे। Maintenance का, Maintenance से होने वाले लाभ निम्नलिखित हैं। Maintenance कर देने से भवन सुदृढ़ व स्वस्थ कंडीशन में बने रहते हैं। भवन से प्राप्त होने वाली सेवाओं को सुधारना, लाभ, Maintenance के लाभ यदि यही पूछता तो आप यहाँ पे क्या लिखते हैं कि भवन से जितनी सेवाएं मिलती हैं वो समय समय पर सुधरती रहती हैं। मतलब क्वेश्चन बदलेगा तो इसी चीजों को दूसरे फॉर्म में बदलना। अगर ये हम आवश्यकता बोले तो लाभ में इसको जो फायदा होगा वो लिख देना। जैसे अगर आवश्यकता बोला तीसरा, तो भवन से प्राप्त होने वाली सेवाओं को सुधारना, यानी आवश्यकता है, क्या आवश्यकता है Maintenance की? Maintenance करने से जो भवन में सेवाएं होती है ना वो सुधरती रहती हैं। लाभ क्या है? सेवाएं सुधरती रहती हैं। बात एक ही है। भवन की वांछित वैल्यू बनाए रखना, भवन की वैल्यू बनी रहती है। शुरू में वैल्यू अच्छी थी, बाद में समय के साथ वैल्यू गिरने लगी, तो क्या करेंगे हम लोग, इसकी वैल्यू को बनाए रखेंगे। भव अगर Maintenance करते रहना, भवन की संरचना की टूट फूट या खराबी से बचाव करना और भवन के लिए नियमित व योजनागत रेगुलर एंड प्लान्ड अनुरक्षण कार्यक्रम तैयार करना, ये सब फायदे हैं किसके बताइए, Maintenance के। बात समझ आ रही ना? अगला क्या इससे में पूछ रहा है, आइए उसको भी देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन में बोल रहा है अनुरक्षण कार्य को वर्गीकृत करें। अनुरक्षण कार्य कितने टाइप के होते हैं? मुख्य रूप से दो तरह के, एक सुधारात्मक होता है, एक निवारक होता है। सुधारात्मक, सुधारक अनुरक्षण का मतलब होता है किसी बिल्डिंग में कोई खराबी नहीं हुई है अभी, बस उसको थोड़ा सा साफ सुथरा कर देंगे। जैसे आप बाइक को क्या कर रहे हैं, समय से पोंछ रहे हैं, ऑयलिंग करवा रहे हैं, तो कुछ नहीं खराब होगा। एक होता है चलाते रहो चलाते रहो जब तक खराब ना हो जाए, अगर खराब होगा तो बनवाएंगे। तो लोग दो तरह के उपाय करते हैं, पहला उपाय कि खराबी ना हो, दूसरा उपाय खराबी हो गई अब उसको ठीक कराया जाए। ठीक है, तो पहली चीज है सुधारक उपाय, जिसमें करेक्टिव Maintenance बोलते हैं इसको। करेक्टिव का मतलब होता है कि ये होने के बाद किया जाता है, करेक्टिव का मतलब होता है कि ये, ये खराब हो गया अब किया जाए। दूसरा होता है निवारक, निवारक मतलब होता है प्रिवेंटिव, प्रिवेंटिव मतलब खराबी होने के पहले ही ठीक कर लेना उसको, खराबी ना होने देना, ऐसी करना। आप यदि जीवन शैली में अपने रोज एक्सरसाइज कर रहे हैं, रोज अच्छा खाना खा रहे हैं, सही चीजें शरीर में डाल रहे हैं, तो prevention is better than cure. तो प्रिवेंशन ले रहे हैं तो क्योर की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप प्रिवेंशन नहीं लेंगे तो एक समय के बाद बॉडी रिस्पॉन्ड करना शुरू करेगी, बेड पर पड़ जाएंगे तो फिर तो उपाय लगेगा ही। तो वो वाले उपाय जो बाद में किए जाते हैं बॉडी पे, लाइक दवाएं ले रहे हैं आप, वो क्या है, वो करेक्टिव Maintenance है या सुधारात्मक उपाय है। रेमेडियल भी इसको बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, रेमेडियल भी बोलते हैं, रेमेडियल Maintenance भी बोलते हैं इसको, ठीक है। और निवारात्मक यानी प्रिवेंटिव का मतलब क्या होता है, जो खराबी ही ना होने देने के लिए जो उपाय किए जाते हैं उनको बोलते हैं प्रिवेंटिव। बात समझ आ गई ना। तो आप कौन कौन से सुधारात्मक देखिए, ये सामान्य विधि जिसमें मरम्मत तथा पुनर् देखिए उस स्थिति में किए जाते हैं जबकि अमुक आइटम अपनी क्रिया में असफल हो जाता है। जैसे आप चलने फिरने में असफल हो गए तब किया जाएगा ये वाला, या अपने वांछित मानक से नीचे गिर जाता है। इस विधि को सुधारक अनुरक्षण की श्रेणी में रखा जाता है। उदाहरण स्वरूप छत व दीवारों की दरारों की मरम्मत करना, क्योंकि दरार पड़ गई है, सीलन आदि से खराब हुई दीवारों की मरम्मत करना, संक्षारण से ये करना। लेकिन निवारक उपाय क्या कहते हैं, मर प्रिवेंशन दो ही तरीके से मुख्य रूप से बांटा गया है Maintenance को। दूसरा, अमुक वस्तु की क्रियाशील कंडीशन में, मतलब आप चलने फिरने में अभी सही है कंडीशन में, उसके जीवन काल के अंतर्गत उसे ठीक व स्वस्थ रखने के उपाय किए जाते हैं। इस प्रकार किए गए उपाय निवारक अनुरक्षण की श्रेणी में आते हैं। जैसे वाटर प्रूफिंग, यदि आप छत बनवाते समय ही उसमें वाटर प्रूफिंग मिला दिए तो बाद में उसमें से पानी रिसेगा कैसे, पानी उसमें से रिसेगा बाद में नहीं रिसेगा, तो जब नहीं रिसेगा तो ठीक रहेगा सब। बात समझ में आ रही ना, तो बच गए। इसको प्रोटेक्टिव कोटिंग करना, दीवारों और छतों पर प्लास्टर करना इत्यादि। तो ये सब चीजें क्या आ रही हैं, सुधारक अनुरक्षण के अंतर्गत सामा, सामान्यतः वस्तु के खराब हो जाने या उसमें टूट फूट हो जाने, सुधारक मतलब वो ऊपर रेमेडियल वाला, टूट फूट जाने के बाद उसकी मरम्मत की जाती है अथवा उसे रिप्लेस किया जाता है। अनुरक्षण की यह विधि उपभोक्ता के लिए संतोषजनक नहीं होती, क्योंकि इस विधि में कार्य और लागत दोनों ही अधिक होते हैं। जबकि निवारक अनुरक्षण में दोनों में अंतर लिखने के लिए भी आ सकता है। अगर क्वेश्चन पूछे कि कितने प्रकार के Maintenance होते हैं तो दो, एक होता है रेमेडियल, एक होता है प्रिवेंटिव। तो पूछे तो ये बताना, अंतर पूछे तो ये बताना कि दोनों में मुख्य अंतर क्या है। यहां से आप कह सकते हैं अंतर शुरू हुआ है, यहां से यहां तक, यहां से यहां तक ये अंतर बताया गया दोनों में। सुधारात्मक मतलब रेमेडियल के अंतर्गत क्या होता है, उनको या तो बाद में टूटने के बाद बदला जाएगा या तो उनको ठीक किया जाएगा। अनुरक्षण की ये सही नहीं है क्योंकि इसमें खर्चा ज्यादा आता है। शुरू से ही यदि निवारक अनुरक्षण में वस्तु को नियमित रूप से समय रहते ठीक स्थिति में बनाए रखने के लिए आवश्यक उपाय किए जाते हैं, इसके पहले कि वह असफल होने की स्थिति को प्राप्त हो। लकड़ी के दरवाजों पर पॉलिश करना, लोहे के ढांचों पर पेंट करना, दीवारों पर पुताई करना निवारक अनुरक्षण का उदाहरण है। इस आधार पर निवारक अनुरक्षण को प्राथमिकता दी जाती है, यानी निवारक अनुरक्षण जो होता है उसको प्राइमरी माना जाता है। बात समझ आ रही ना? तो आपको इतने से समझ में आ गया होगा कि मैं कहना क्या चाहता हूं। अगला क्वेश्चन, अगला उस चैप्टर को खत्म, वो चैप्टर खत्म, दूसरा चैप्टर क्या करा, उससे देखो घुमा फिरा के वही क्वेश्चन आएगा। पहले चैप्टर से ना घुमा फिरा के वही क्वेश्चन आएगा।
चाहे ऐसे बदले लाभ पूछे, आवश्यकता पूछे, उद्देश्य पूछे और टाइप पूछे, टाइप मतलब प्रिवेंटिव और रेमेडियल, या दोनों में अंतर पूछे कि ये तो तुम दो ही क्वेश्चन हो, लेकिन तुमने पांच क्वेश्चन तैयार किया उनके रूप बदल बदल के, ठीक है। अब बात आई खराबी से, खराबी उत्पन्न करने वाले कारक, दूसरा चैप्टर है ये, ये कौन सा है, चैप्टर टू है, ठीक है। Agencies causing deterioration sources causes defects, मतलब ऐसे कौन कौन से कारण हैं जो बिल्डिंग में खराबी लाते हैं, किसी भी संरचना में खराबी लाने वाले कौन कौन से कारक हैं। यानी कारक मतलब समझते हो, जैसे मौसम एक कारक है जो संरचना में खराबी लाएगा, हमारी हरकत एक कारक है, हम जाके दीवार पे कहीं भी कील मार रहे हैं, हम ऐसे कुल्ला करके दीवार पे थूक दे रहे हैं, या फिर हमारी कोई भी ऐसी हरकत जिससे मेंटेन खराब हो, तो मानवीय कारक भी हो सकते हैं, पर्यावरणीय भी हो सकते हैं और रासायनिक, कई कारण हो सकते हैं। बात करेंगे वन बाय वन ऐसे कौन कौन से कारक हैं। मैं चैप्टर के नाम पर जोर देता हूं, नाम पे बड़ा जोर देता हूं, क्यों? क्योंकि तुम चैप्टर का नाम समझे तो आधी समस्या वैसे ही खत्म हो जाएगी। समझते जाओ क्या कहता है क्वेश्चन इसमें। सबसे पहले क्वेश्चन कह रहा है, सबसे पहला ही क्वेश्चन पूछा, भवनों के क्षय करने वाले निम्नलिखित घटकों का वर्णन कीजिए। ये कौन से घटक हैं, मतलब कौन से ऐसे कंपोनेंट हैं जो नुकसान करते हैं बिल्डिंग को, ठीक है। पहला मानवीय घटक यानी ह्यूमन फैक्टर, दूसरा रासायनिक घटक, तीसरा पर्यावरणीय घटक यानी इन्वायरमेंट फैक्टर। ये तीन तरह के घटक हो सकते हैं जो किसी न किसी रूप में संरचना को नुकसानदेह करते हैं। मानवीय घटक कहता है कि मानवीय कारक या घटक, मानवीय कारक या घटक से तात्पर्य उन व्यक्तियों से है जो भवन के रखरखाव, मतलब वो व्यक्ति कौन कौन से वो व्यक्ति हैं, मतलब मानवीय घटक वो व्यक्ति हैं जो भवन के रख रखाव, मरम्मत व टूट फूट में सुधार करने के लिए नियुक्त किए जाते हैं। नियुक्त किए जाते हैं का मतलब ऐसे व्यक्ति जो नियुक्त किए गए हैं रख रखाव के लिए, उनका दायित्व होता है। देखिए अनुरक्षण कार्य करने का दायित्व भवन के अनुरक्षण कर्मियों यानी मेंटेनेंस पर्सनल्स को होता है। इन जिस कार्य को करने की इन्हें पगड़ा दी जाती है। जैसे कभी कभी आप अगर रेजिडेंशियल बिल्डिंग में रहते होंगे, जहां पे देखे होंगे बड़ी बड़ी हैवी बिल्डिंग होती है, उनमें लोग रहते हैं ना, तो पूरी बिल्डिंग में वो लोग एक फ्लैट खरीद लेते हैं, एक फ्लैट उनको मिल जाता है, लेकिन समय समय पर उसकी रिपेयरिंग का चार्ज उनको देना पड़ता है। रिपेयरिंग का चार्ज का मतलब होता है कि Maintenance चार्जेज सालाना लगते हैं या मंथली लगते हैं, इन चीज का चार्जेज, चौकीदार उसमें रहता है उसका चार्जेज उन लोग को अलग से पे करना पड़ता है। रेंट के अलावा, रेंट के अलावा Maintenance चार्जेज या बाकी चार्जेज उनको अलग से पे करने पड़ते हैं, ठीक है। भवनों के क्षय होने की क्रिया को धीमा किया जा सकता है यदि अनुरक्षण कर्मियों द्वारा उचित समय पर सुधार क्रियाएं की जाएं, यानी करेक्टिव एक्शंस किए जाएं। मतलब ये आपको बताया गया, अभी ये नहीं बताया कि कौन कौन से तीन कारक हैं, मानवीय है, रासायनिक है, पर्यावरणीय है। तो बताया गया कि मानवीय कारक में पहला मानवीय कारक है अनुरक्षण करने का जो दायित्व होता है जिसके ऊपर है, यदि वो समय पर काम करे तो उसके द्वारा जो इसका क्रिया है मतलब डेटेरियोरेशन यानी क्षय है भवन का, वो धीरे, देखिए भवन के क्षय को रोक नहीं सकते हैं, आपकी बिल्डिंग नई थी एकदम नई रहेगी। हाँ, पुराने होने की जो समय है उसको बढ़ा सकते हैं। एक ही साल में पुराना हो सकता है, चाहे तो चाहे तो कई साल में पुराना होगा, आपके ऊपर डिपेंड करता है। हाँ ठीक है, तो आप देखिए अगला चीज क्या है, मानवीय जो है, मानवीय घटक कौन कौन से हैं। अब देखिए मानवीय घटक कौन कौन से सामने आ गए। पहला है आपका भवनों के क्षय बढ़ाने वाले मानवीय घटकों का संज्ञान निम्न बिंदुओं से लिया जा सकता है। अब पॉइंट वाइज है कि मनुष्य किस प्रकार से जिम्मेदार है, कैसे जिम्मेदार है। रूटीन अनुरक्षण का निर्धारण समय पर न किया जाना, जो एक समय बनता है कि हर एक साल में पेंटिंग करानी है, नहीं हो रहा है, दो साल तीन साल जितना उसका रूटीन हो उस पर समय पर नहीं Maintenance हुआ। भवन के क्षय होने वाले कारकों का सही ज्ञान न होना, सही समझ नहीं पा रहे हैं कि कौन कौन कारक उसको बिगाड़ रहे हैं। वित्तीय संसाधनों की कमी, कई बार पैसा नहीं होता, लोग नहीं करवा पाते हैं। कमजोर नियोजन, अपर्याप्त बजट के कारण अनुरक्षण गतिविधियों में रुकावट होना, मतलब ये सब कारण बन सकते हैं जिससे अनुरक्षण की गतिविधियां रुक सकती हैं। अनुरक्षण कार्यों के प्रति अनुरक्षण कर्मियों की जिम्मेदारी का निर्धारण न किया जाना, मतलब अनुरक्षण के जो कर्मी हैं वो अपनी जिम्मेदारी का निर्धारण नहीं कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको काम दिया गया, वो गैर जिम्मेदाराना हरकत कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अनुरक्षण संबंधित ज्ञान तथा पर्याप्त दक्षता की कमी, मतलब अनुरक्षण का पूरा ज्ञान न हो, दक्षता सही ना हो, उपभोक्ताओं में अनुरक्षण की चेतना ना होना। कुछ लोग सोचते हैं अरे चल रहा है चलने दो, उनको ज्ञान नहीं है कि अनुरक्षण से कितना सेफ हो सकती है चीजें और कितनी सुंदर हो सकती हैं, ठीक है। अनुरक्षण व मरम्मत कार्य को टालने या विलंब करने की प्रवृत्ति कुछ लोगों का नेचर यानी टेंडेंसी होता है कि वो टालते हैं। जैसे मैं, ठीक है, किसको टालते हैं, मतलब मेरी गाड़ी है, मैं नहीं साफ करता हूँ, कभी कपड़ा नहीं मारता हूँ गाड़ी पर, तो पता चलता है कि गाड़ी जो साल भर में जो रिस्पॉन्ड होना दो ही महीने में खराब करके रख दिए, तो ये चीज होती है, ठीक है। अनुरक्षण के स्वीकृत मानकों में ढिलाई बरतना, मतलब अनुरक्षण करते समय जो बात बताई गई है कि देखो जब संरक्षण दारा दरार भरनी है तो दो एक का मसाला लगेगा, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम पांच एक का मसाला डाल रहे हैं, तो ये सब मानकों को हमने ढिलाई किया। जब तक कोई आपातकालीन परिस्थिति उत्पन्न न हो जाए अनुरक्षण तथा मरम्मत कार्यों को स्थापित रखना, मतलब कोई दिक्कत आने तक, कोई कुछ लोग होते हैं ना जब तक गाड़ी बंद ना हो जाए तब तक नहीं रिपेयरिंग करवाएंगे, तब तक धक्का मार के चलाते रहेंगे। मैंने एग्जाम्पल दे रहा हूं मैं, वही जब तक कोई बवाल न मच जाए तब तक चलो यार चलने दो। सुरक्षा की कमी के कारण वस्तुओं के गलत उपयोग यानी मिसयूज को बढ़ावा देना, मतलब जो जिस जो गाड़ी आदमी के चलने के लिए थी उस पर आप एक कुंटल की बोरी लाद के चलेंगे, वो काम करना। जैसे गाड़ी का एग्जाम्पल, बिल्डिंग में रहने के लिए बिल्डिंग बनी थी, उसी में तुम जो है उल्टा पुल्टा काम कर रहे हो तो वो गिरेगा ही ना, मतलब गोदाम बना दिए हो, तमाम उसमें सीमेंट स्टोर कर रहे हो, तो डिपेंड करता है कि जिस चीज के लिए बनाया गया वो करिए आप। भवन में रहने वाले व्यक्तियों की नकारात्मक सोच के कारण सुरक्षा और अनुरक्षण की कमी होना, कब्जेदारों की असावधानी तथा सब असभ्यता आदि भी भवनों के क्षय का कारण होती है। तो जो जो लोग जैसे रेंटल है, मकान मालिक का बिल्डिंग गिराना हो तो चले जाइए, रेंट पर ले लीजिए, उसके बाद रोज उसमें दो हथौड़ा मारते रहिए, गिरा दीजिए। तो जो रह रहा है उसकी हरकत कैसी है? भवनों की फिटिंग, फर्निशिंग आदि के साथ अशोभनीय व्यवहार करने से भी इनका क्षय होता है। ये सब मनुष्य कर रहा है। बिल्डिंग में ये सब कमियां मनुष्य की हरकत के कारण क्या हो रही हैं, आ रही हैं। लेकिन कुछ प्राकृतिक कारण और रासायनिक कारण भी हैं। तो अभी हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, रासायनिक घटक यानी रासायनिक कारणों के बारे में, ठीक है। देखिए, भवन के संरचनात्मक पदार्थों का संपर्क बाहरी पर्यावरण संबंधी पदार्थों के साथ होता है। जैसे अब रासायनिक कारण क्या हो सकते हैं, सबसे बड़ा क्या होता है रासायनिक कारण, यानी यदि लोहे की कोई चीज बिल्डिंग में लगी है और वो हवा के संपर्क में आएगी, उसका ऑक्सीडेशन होगा। ऑक्सीडेशन का मतलब होता है उसका जो सन, वो होना, कोरोजन होना, मतलब ऑक्सीडेशन हो गया, ऑक्सीकरण हो गया, तो वो चीज ढह जाती है, उसका कोरोजन हो जाता है, ठीक है। तो जिनमें जल तथा वायु मुख्य पदार्थ, जल तथा वायु ऐसे पदार्थ है ना जो अंदर, जैसे देखिए क्या लिखा, भवन के संरचनात्मक पदार्थ जैसे स्टील का संपर्क बाहरी पर्यावरण जैसे जल तथा वायु से होगा तो दिक्कत होगी। इन पदार्थों की परस्पर रासायनिक क्रिया अधिक हानिकारक, अर्थात संक्षारण यानी कोरोजन जो धातु के साथ जल और वायु की प्रतिक्रिया के कारण उत्पन्न होती। प्रथम अवस्था में यह संक्षारण अस्थायी होता है, परंतु बाद में यह स्थायी रूप लेता है। संक्षारण अनेक प्रकार का होता है। संक्षारण मुख्य रासायनिक अभिक्रिया है जो कारण बनती है किसका, क्षय का, बहुत बड़ा कारण बनती है। क्या है स्थानीय, देखो तुम कैटेगराइज कर लोगे जैसे कि मैं जो आपके क्षय होते हैं उसके कितने कारक हैं, तो तीन ही याद रखना, मनुष्य एक कारक है मानव जनित, दूसरा रासायनिक, तीसरा पर्यावरणीय। तो अभी रासायनिक वाले में, रासायनिक में संक्षारण मुख्य है। स्थानीय संक्षारण यानी लोकल कोरोजन जिसमें धातु की सतह पर छोटे छोटे गड्ढे बन जाते हैं। सामान्य संक्षारण जिसमें धातु की संपूर्ण सतह प्रभावित हो जाती है। इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलाइटिक संक्षारण जिसमें मेटल और नॉन मेटल का सीधा संपर्क होता है, यह संक्षारण वायु में नमी के कारण होता है। इस क्रिया में धातु और नमी के बीच विभवांतर के कारण गैल्वेनाइक गैल्वेनिक एक्शन स्थापित हो जाता है। ये सब संक्षारण के कारण है। और संक्षारण यानी आपका corrosion is a main component, main कारक है जिसकी वजह से क्या होता है आपका, जिसकी वजह से आपका रासायनिक कारण बनता है किसका, नुकसान का, ठीक है। अब बात करते हैं पर्यावरणीय घटकों की, यानी इन्वायरमेंटल इन्वायरमेंटल फैक्टर्स क्या क्या है जो नुकसान करते हैं किसके लिए, बिल्डिंग के लिए। तो कौन कौन से घटक हैं जो डीके कराते हैं इसका। भवनों के क्षय होने के बड़े कारण पर्यावरण संबंधी है, क्योंकि सबसे बड़ा यही नुकसान है। भवनों के अधिकांश भाग पर वायुमंडलीय घटकों के प्रभाव में रहते हैं, छत वगैरह सब वायुमंडल में खुली रहती है आपकी, ठीक है, जैसे वायु, वर्षा, नमी, गैस, विकिरण और मृदा आदि। इन वायुमंडलीय घटकों के कारण भवन के बाहरी हिस्सों के खुले पदार्थों और कंपोनेंट्स पर प्रभाव पड़ता है, जिससे मौसमी प्रभाव कहते हैं। मौसमी प्रभाव जैसे विकिरण, वर्षा, वायु, गैस, ओलावृष्टि, प्रदूषित वायु, जैविक एजेंसी, भूमिगत जल आदि भी भवन के पार्ट्स का क्षय करते हैं। बात समझ रहे इतने सारे कारण हो जाते हैं किसके? एनवायरमेंटल फैक्टर हैं किसके? क्षय के। तो चैप्टर का नाम ही है क्षय करने वाली एजेंसीज यानी कारण। तो हम लोग एक तीन कारण पढ़े, मानवीय, अच्छा केवल एक ही पूछेगा तो एक ही समझाइएगा, बोलेगा कि भवन को नुकसान करने वाले पर्यावरणीय कारण बताइए, खाली पर्यावरणीय वाला बताइएगा, ठीक है ना। तो ये मैंने इस तरह से लिया है कि आपका पूरा कवर हो जाए। अब बात करेंगे हम लोग, क्वेश्चन पूछा है, क्वेश्चन ये भी पूछा गया है आपसे, सिलेबस में ये भी है कि अलग अलग चीजों पर क्या असर पड़ता है छह एजेंसियों का, यानी जो डीके एजेंसीज हैं या डिटेरियोरेशन के लिए एजेंसी जिम्मेदार हैं, उनके लिए उनका अलग अलग क्या प्रभाव पड़ता है अलग अलग प्रोडक्ट पर। जैसे पूछा गया कि निम्नलिखित पर विभिन्न छह एजेंसियों के प्रभाव बताइए, यानी डीके एजेंसीज का ब्रिक और क्ले उत्पाद पर क्या असर पड़ेगा, ब्रिक और क्ले पर यानी ईंटों पर और जितने भी मृतिका के प्रोडक्ट हैं उस पर क्या असर पड़ता है, किसका, जो एजेंसीज हैं, जैसे पर्यावरण का असर क्या पड़ेगा ईंट पर, तो वो बताना आपको। इसी तरह लकड़ी पर क्या पड़ेगा, कंक्रीट पर क्या पड़ेगा, सभी चीजों को देखना है। तो यही इस चैप्टर में खास बात है कि अलग अलग टॉपिक का असर क्या क्या पड़ता है। तो सबसे पहले बात करते हैं ईंटें और मृतिका उत्पाद पर क्या असर पड़ेगा। तो खाली रीडिंग लगाते चले जाइए। ईंटें और मृतिका उत्पाद सामान्यतः सामान्यतः बाहरी सतहों के लिए प्रयोग किए जाते हैं। Roof tiles, floor tiles, wall tiles आदि मृतिका उत्पाद है, ये सब मतलब क्ले प्रोडक्ट्स हैं। ईंट तथा मृतिका उत्पाद लंबी अवधि तक चलने वाले होते हैं। यह उत्पाद मौसम के प्रभाव से खराब होते हैं और नमी के कारण इनके आकार में अंतर आ जाता है। मतलब ये सब इस टाइप से रिएक्ट करते हैं, किससे, ईंट है, टाइल है, ये सब नमी के प्रभाव में अलग रिएक्शन देते हैं। मृतिका उत्पादों और ब्रिक वर्क यानी में क्रिस्टलीकरण क्रिया होती है। इस क्रिया में घुलनशील लवणों से क्रिस्टल बनते हैं जो मृतिका उत्पादों की सतह पर प्रकट होते हैं। इन्हें उत्फूलन इफ्लोरेसेंस कहते हैं। याद है ना, ईंट को पानी में डुबाने पर उसकी सतह पर सफेद धब्बे उभर के आ गए थे सॉल्ट के। क्यों? क्योंकि उसके अंदर क्या था, फ्री सॉल्ट ज्यादा मात्रा में था, इस वजह से ऐसा हुआ। तो ये मौसम का ही प्रभाव है। ईंट यदि दीवार में लगी है तो समय के साथ उस उस पर लोना लगेगा, लोना का मतलब इफ्लोरेसेंस होता है, यानी बाहरी प्रभाव क्या पड़ा ईंट पर। यह उत्फूलन एक श्वेत सतह के रूप में जमा हो जाते हैं जो लवणों के पाउडर से बनते हैं। श्वेत सतह मतलब व्हाइट स्पॉट। लवणों से पाउडर बनने की क्रिया शुष्क ऋतु से नमी वाले ऋतु में परिवर्तन के अंतर्गत होती है, यानी जब मौसम बदलता है तो सॉल्ट, लवण मतलब होता है सॉल्ट जिसको बोलते हैं, घुलनशील लवणों से क्रिस्टल बनने की क्रिया ब्रिक वर्क के भीतर होती है, जिसके कारण सतह का प्रसार होता है और बाहरी सतह क्रैक उत्पन्न हो जाते हैं बाहरी सतह पे। तो ये था असर किस पर, ईंटों पर। किसका, बाहरी डीके एजेंसीज का। जो डीके एजेंसीज है उनका ईंटों पर और क्ले प्रोडक्ट्स पर यह असर पड़ेगा कि उनकी सतह पर क्या आ जाएगी, उत्फुल्लन हो जाएगी। लेकिन क्या हमें केवल ईंटों का पढ़ना है? नहीं, हमें यह भी देखना है कि टिम्बर और टिम्बर प्रोडक्ट पर, टिम्बर और टिम्बर प्रोडक्ट पर क्या असर पड़ेगा, किसका, डीके एजेंसीज का। डीके एजेंसीज वो एजेंसीज हैं जो निर्माण पदार्थों को क्या करेंगी, खराब करेंगी, किसी न किसी स्थिति में खराब करेंगी, ठीक है। जो लोग मेरी वीडियो को ना थोड़ा फास्ट करके देखते हैं उनके भगवान मालिक हैं, क्योंकि मैं फास्ट बोलता ही हूँ, रुकता नहीं हूँ, तो आप अगर फास्ट करके वीडियो को देखेंगे तो घंटे समझ में आएगा। तो कृपया करके स्पीड को नॉर्मल रखिए, ठीक है। उत्तर क्या है टिम्बर और टिम्बर के उत्पाद जिन पर असर पड़ता है, तो क्या असर पड़ता है? प्रयोजन के अनुसार टिम्बर लंबे समय तक चलने वाला एक पदार्थ है। सामान्यतः यानी प्रोविजन मतलब होता है कि ऐसा सोचा गया, प्रयोजन मतलब प्रोविजन। सामान्यतः इसका क्षय नहीं होता, परंतु दीमक, कीड़ों या अग्नि के प्रभाव से यह नष्ट हो जाती है। टिम्बर के भीतर खाली स्थानों में नमी के कारण दीमक उत्पन्न होते हैं और टिम्बर को अपना भोजन बनाती है। इस प्रकार दीमक की पैदावार बढ़ती रहती है और टिम्बर में इसका प्रकोप भी बढ़ता रहता है। मतलब लकड़ी के अंदर सबसे नुकसानदायक चीज सुने होंगे दीमक, दीमक समझ रहा है ना। टिम्बर के क्षय होने का कारण फंगस नामक जीवाश्म यानी ऑर्गेनिज्म है। पेड़ पौधों के अति सूक्ष्म माइक्रोस्कोपिक जीवाश्म को फंगस कहते हैं। मतलब पेड़ पौधों के अंदर बहुत छोटे लेवल पे जो जीव होते हैं उनको जीवाश्म को फंगस बोलते हैं। टिम्बर पर फंगस का प्रभाव निम्न दो परिस्थितियों में होता है। कब टिम्बर में ज्यादा फंगस पड़ते हैं? जब टिम्बर में नमी की मात्रा 20% से ज्यादा हो जाए, यानी नमी यानी सैप जो होता है टिम्बर का 20% से ज्यादा क्या हो जाए, सैप हो जाए। दूसरा असर कब पड़ता है? फंगस के पैदा होने और बढ़ने के लिए पर्याप्त वायु और उष्मा हो। किसी भी चीज के पैदा होने के लिए एक निश्चित मेडिकल कंडीशन या एनवायरमेंटल कंडीशन चाहिए, वो ये कंडीशन होती है, ठीक है ना। उपरोक्त के अनुसार टिम्बर जिसमें नमी की मात्रा 20% से कम होगी वह लंबे समय तक, जानते हैं ना, सीजनिंग करने के बाद 10 से 12% तक उसमें क्या होना चाहिए, नमी होना चाहिए। 20% से ज्यादा होगा तो उसमें फंगस लगेगा, लंबे समय तक स्वस्थ और मजबूत बने रहेगी। इस प्रकार पानी के अंदर डूबी हुई लकड़ी का क्षय फंगस के कारण नहीं होगा क्योंकि उसमें वायु अनुपस्थित होगी। फंगस के कारण टिम्बर में दो प्रकार के उत्पन्न होते हैं दोस्त, एक ड्राई रॉट एक वेट रॉट। ड्राई रॉट का मुख्य रीजन क्या होता है, कब ऐसा उत्पन्न होता है ड्राई रॉट? जब इसमें जा, इसका रीजन क्या होता है ड्राई रॉट का? Lack of ventilation. Dry rot का मुख्य कारण लैक ऑफ वेंटिलेशन मतलब संवातन की कमी होता है। जब आ, किसी ऐसी जगह पर लकड़ी रखी गई हो जहां कभी भी हवा ना पहुंचती हो। वेट रॉट का रीजन होता है इसको बार बार गर्मी और ठंडी में रखना, जिससे क्या होता है, वेट रॉट को बढ़ावा मिलता है। तो ये तो टिम्बर पर असर, डीके के, डीके एजेंसीज का टिम्बर पर क्या असर पड़ रहा था वो ये था। लेकिन क्या केवल टिम्बर पर? दो चीजों पर देख चुके हैं। किस पर? आपका सबसे पहले देखा हम लोगों ने कि क्या असर पड़ेगा। सबसे पहला असर हमने किस पर देखा?
ब्रिक और क्ले प्रोडक्ट पर देखा, मृतिका उत्पादों पर, दूसरा हमने देखा टिम्बर पर, तीसरा हम लोग देखेंगे कंक्रीट पर इसका क्या असर पड़ता है, मतलब कंक्रीट पर क्या असर पड़ता है इनका, किसका, डीके एजेंसीज का। कंक्रीट के बारे में बात कर लेते हैं। कंक्रीट का क्षय करने वाले कुछ रासायनिक तत्व होते हैं, जैसे कंक्रीट कैसे क्षय होती है, कैल्शियम सल्फेट और मैग्नीशियम सल्फेट आदि। कंक्रीट के सेट होने की महत्वपूर्ण क्रिया है इसकी सतह पर उचित प्रकार के सीमेंट के साथ जल की आवश्यक मात्रा का मिश्रण तैयार करके उसका लेप चढ़ाना। कंक्रीट को वायुमंडलीय प्रभाव से बचाने के लिए इसकी प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होनी चाहिए, इसमें जल और नमी का प्रवेश नहीं होना चाहिए। यदि कंक्रीट के शुष्क होने की क्रिया तेज कर दी जाए तो इनमें सिकुड़न के कारण, सिकुड़न मतलब जानते हैं कंक्रीट में श्रिंकेज होता है, सिकुड़न के कारण क्रैक और दरारें उत्पन्न हो जाएंगी। तापमान परिवर्तन के साथ भी कंक्रीट में एक्सपेंशन और संकुचन होता है। कंक्रीट के कुछ क्रैक दृष्टिगत नहीं होते हैं, मतलब दिखाई नहीं देते हैं, ऐसे क्रैक भी विस्तार के फलस्वरूप उत्पन्न होते हैं और सतह को प्रभावित करते हैं। अन्य कुछ घटक जो कंक्रीट की सतह को प्रभावित करते हैं निम्न प्रकार हैं, जैसे मुख्य रूप से ऐसा कौन सा घटक है जो कंक्रीट को परेशान करता है, संक्षारण। कंक्रीट में इस्पात प्रतिबलन का संक्षारण रोकने के लिए, मतलब डीके कंक्रीट का कैसे होगा, देखो कंक्रीट थोड़ी मजबूत होती है तो उसका डीके तो जल्दी नहीं होता। जैसे समुद्री पानी में यदि कंक्रीटिंग की जाए तो कंक्रीट खराब नहीं होगी, लेकिन पीसीसी नहीं खराब होगा, लेकिन उसमें जो छड़ रखी गई है ना वो जरूर खराब हो जाएगी। इसलिए समुद्री पानी में कंक्रीट को लगाते समय उसका ग्रेड बहुत हाई रखा जाता है और उसका प्रोटेक्शन बहुत तगड़ा दिया जाता है, ठीक है। लेकिन मुख्य कारण है संक्षारण। कंक्रीट में इस्पात प्रतिबलन का संक्षारण रोकने के लिए क्षारीय तत्वों जैसे एल्कालाइन एलिमेंट्स क्रिया करते हैं जो कंक्रीट में विद्यमान होते हैं। संक्षारण को बढ़ाने वाले तत्व जैसे कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में विद्यमान होते हैं। एक उच्च घनत्व वाली कंक्रीट में, हाई डेंसिटी कंक्रीट में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रवेश नहीं हो पाता, जिससे संक्षारण पर रोक लगती है। कंक्रीट में यदि पारगम्यता होगी, यानी कंक्रीट में आर पार पास होने की क्षमता होगी, पारगम्यता, या उसकी सतह कमजोर होगी, तब प्रतिबलन यानी रेनफोर्समेंट का संक्षारण होना संभव है। संक्षारण होने का एक और कारण है कैल्शियम क्लोराइड, जो कि कंक्रीट मिक्स में होता है। कैल्शियम क्लोराइड के कारण भी कोरोजन हो सकता है। तो ये था कंक्रीट का डीके, कंक्रीट में डीके कैसे होता है उसके बारे में। अब लास्ट चीज जो हमको जाननी है, अगली चीज जो इस चैप्टर की होगी, हमको लग रहा है शायद ये लास्ट ही टॉपिक होगा या एक आध टॉपिक होगा। डीके का कई अलग अलग कंपोनेंट पे अलग अलग असर पड़ा। अगला पेंट और नेचुरल स्टोन पर, इन दोनों का डीके कैसे होता है, इसके लिए एजेंसीज कैसे काम करती हैं। एजेंसीज मतलब जो खराब करने का ठेका ले रखी हैं, वो कैसे काम करती हैं। पेंट की गई सतह का क्षय होना उसकी सतह पर प्रकट होने लगता है, जैसे पेंट के रंग और उसकी चमक का फीका पड़ना। यह क्रिया मौसम के प्रभाव से होती है। यह क्रिया यदि लगातार होती रहे तो पेंट की परत कुंद हो जाती, पेंट के ऊपर जो ब्रिटल हो जाती है, इसका बॉन्ड कमजोर हो जाएगा, पेंट सतह पर क्रैक आ जाएंगे। इस सतह पर पेंट लगाने के लिए केवल घिसाई करके सतह को साफ कर लेना पर्याप्त होता है, ठीक है। परंतु सतह की तैयारी न करने पर पेंट की निचली सतह पर क्षय होने लगता है, ठीक है, क्षय होने लगता है और पूर्ण सतह मतलब उसका रीपेंटिंग करना आवश्यक हो जाता है। रीपेंटिंग की क्रिया महंगी होती है और इसमें समय की भी खपत होती है। पेंट की मूल प्रस्तावना सतह को, पेंट का मुख्य काम क्या है? सतह को सुरक्षा प्रदान करना। पेंट की सतह और उसकी बेकिंग सतह, यानी बेकिंग सतह का मतलब पीछे वाली सतह के बीच यदि अच्छा संपर्क स्थापित है तो पेंट का क्षय केवल सतह पर ही होगा। पेंट के क्षय का मुख्य कारण नमी यानी मॉइस्चर का होना है। इस प्रकार के क्षय को रोकने की विधि है कि सतह की उचित तैयारी की जाए और अच्छे गुण स्तर के पेंट का ही प्रयोग किया जाए। पेंट पर सबसे ज्यादा नुकसान अप्राकृतिक स्टोन यानी नेचुरल स्टोन, पत्थर जो होता है, इन स्टोन्स के क्षय का मुख्य कारण वायुमंडलीय प्रदूषण है। जानते हैं पत्थर कभी नहीं खराब होते हैं, लेकिन जो बारिश होती है, एसिडिक रेन होती है ना, या फिर जो ओलावृष्टि वगैरह हो, तो वही पत्थर को खराब कर सकते हैं, नहीं तो पत्थर नहीं खराब होता। मुख्य कारण वायुमंडलीय प्रदूषण है। वर्षा के पानी में सल्फ्यूरिक गैसें घुलनशील होती हैं। ये गैसें इन स्टोन्स के कैल्शियम कार्बोनेट से प्रतिक्रिया करके कैल्शियम सल्फेट बनाती हैं। शुष्क अवस्था में इसके क्रिस्टल बनते हैं जो स्टोन में प्रतिबल उत्पन्न करते हैं। फलस्वरूप स्टोन का विघटन होता है। स्टोन का विघटन मतलब स्टोन टूटती है, फूटती है। तो ये था क्या इस चैप्टर में। अब एक क्षय का कारण, अब एक चीज और पूछा है, किसी भी धातु में क्षय होने का कारण विस्तार से समझाइए, कि नहीं दो धातुओं के क्षय का कारण भी बताइए। देखिए क्षय यानी एजेंसीज कौन कौन सी होती किसी धातु के लिए यानी मेटल के लिए, और उसके कारण भी आपको बताने हैं, ठीक है। तो सबसे क्या है इसका आंसर, धातुओं में, धातुओं में क्षय का क्या कारण होता है? देखिए कोई भी मेटल होगा ना तो उसमें सबसे बड़ा कारण कोरोजन होता है, संक्षारण, और उसके कई कारण हो सकते हैं। अलग अलग धातुओं में संक्षारण के कारण अलग अलग होते हैं, ठीक है। तो हम लोग बात करेंगे इसमें किसमें, धातुएं किसी न किसी रूप में प्रायः प्रायः सभी भवनों में प्रयोग की जाती हैं। बिल्डिंग में मेटल जरूर होते हैं। भवनों में प्रयोग होने वाली सामान्य धातुएं स्टील, एल्यूमिनियम, तांबा, सीसा और जस्ता है। इन धातुओं का क्षय होने से भवनों को नुकसान होता है। इसके क्षय का कारण मुख्यतः संक्षारण होता है, जिसे उत्पन्न करने की एजेंसियां मतलब मुख्य एजेंसी नमी, गैसियस, सॉलिड या फिर द्रवीय प्रकार के प्रदूषक पदार्थ हैं। यानी ये सब कारण हैं कोरोजन के, ठीक है। अगर बात कर दिया जाए आगे, संक्षारण का प्रभाव सामान्यतः पूर्ण शुष्क परिस्थितियों में नहीं होता, पूरी तरह से सूखे हुए में संक्षारण नहीं होता, परंतु भवनों में पूर्ण शुष्क परिस्थितियों का होना प्रायः असंभव है। यानी बिल्डिंग पूरी तरह से हमेशा सूखी रहे ये भी असंभव है, और कुछ न कुछ मात्रा में नमी सदा ही बनी रहती है जो धातुओं के संक्षारण का कारण बनती है। तो समझ गए होंगे कि संक्षारण होता क्या। बोला है कि दो धातुओं के संक्षारण के प्रक्रिया को समझाएं, ये भी तो बोला है क्वेश्चन में। क्या बोला है देखिए, किसी भी धातु में क्षय होने का कारण विस्तार से समझाइए, तो वो तो हो गया। किन्हीं दो धातुओं के क्षय का कारण भी बताइए, क्षय मतलब डीके का। तो चलिए वो दो धातु के बारे में देख लेते हैं। तो पहले दो धातु को हमने लिया है यहाँ पे, सिंपल सिंपल दो धातु हैं। कौन कौन सी धातु हैं? निम्न दो धातुओं के क्षय का कारण इस्पात है और तांबा है। मैं फिर से कह रहा हूं, आप लोग इसका जो पीडीएफ है वो Civil Tech Solution का जो एंड्रॉइड ऐप है उसके फ्री स्टडी मटेरियल वाले सेक्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। वहां से जाके डाउनलोड कर लीजिए और इस पीडीएफ की पूरी रीडिंग लगा लीजिएगा, पेपर आपका बढ़िया जाएगा, कोई रोक नहीं सकता। ठीक है, आइए देखते हैं। कह रहा है स्टील, पहला धातु स्टील लिया, दूसरा तांबा लिया। भवन निर्माण के कार्य में इस्पात का प्रयोग स्ट्रक्चरल प्रयोजन के लिए किया जाता है। इसका मुख्य उपयोग कंक्रीट के साथ उसके प्रतिबल यानी रेनफोर्समेंट के लिए किया जाता है। विंडो फ्रेम्स, खिड़कियों के frame, cladding, rain water fitting और प्लम्बिंग कार्यों में इसका प्रयोग होता है। इस्पात का वर्गीकरण उसमें कार्बन के अनुसार उच्च कार्बन, मध्यम कार्बन और निम्न कार्बन, निम्न कार्बन के इस्पात के रूप में किया जा सकता है। निम्न कार्बन इस्पात, जिसे मृदु इस्पात भी कहते हैं, माइल्ड स्टील को हम लोग लो कार्बन स्टील भी कहते हैं। छड़ों के रूप में भवन के निर्माण में कंक्रीट के प्रतिबलन यानी रेनफोर्समेंट के लिए प्रयोग किया जाता है। इसकी संक्षारण दर को कम करने के लिए इसकी सतह पर परिरक्षक यानी पेंट वगैरह परत लगाई जाती है। प्लम्बिंग कार्य में इस पर जिंक यानी गैल्वेनाइजिंग करके इसे संक्षारण रोधी बनाया जाता है। जब पानी की पाइप का बनाया जाना होता है ना, तो उस समय इसको ठीक करने के लिए क्या किया जाता है, इस इसमें जिंक का मिलावट कर दिया जाता है ना, गैल्वेनाइजिंग कर दी जाती है इसकी। तो पहला था स्टील, दूसरा था तांबा। तांबा नरम है, आघातवर्धनी यानी मैलिएबल है और तन यानी डक्टाइल है। भवन सामग्री के रूप में इसका उपयोग रूफिंग, क्लैडिंग और प्लम्बिंग कार्यों में होता है। यह अति उच्च संक्षारण रोधी धातु है, इसमें जल्दी कोरोजन नहीं हो सकता है। इसके उत्तम मिश्रण जस्ता और एल्युमिनियम, निकल, क्रोमियम धातुओं के साथ मिलाकर बनाए जाते हैं। मिश्रित धातु के रूप में जब इसका प्रयोग भवनों के इसका प्रयोग भवनों में किया जाता है तो यह नॉन कोरोडिंग कैथोड के रूप में कार्य करता है। चिमनी से बाहर निकलने वाले धुएं के संपर्क में आकर इसका क्षय होता है। इस प्रकार के क्षय को रोकने के लिए कॉपर सिलिकॉन यानी कॉपर और सिलिकॉन का मिश्रण, एलॉय मतलब होता है मिश्रण, का प्रयोग करना चाहिए और अच्छे डिजाइनर की चिमनी बनानी चाहिए। जल में घुले हुए उच्च कार्बन डाइऑक्साइड मिश्रण से ताम, मिश्रण में तांबा घुलनशील होता है, परंतु तांबे का ह्रास बहुत कम मात्रा में होता है। यानी किसी पानी में यदि हाई कार्बन डाइऑक्साइड मिला हुआ है ना, तो वो तांबे को क्या करता है, पिघलाता है, लेकिन उतना ज्यादा तेज नहीं पिघला पाता है। ठीक है, तो ये था, ये हमने कई अलग अलग पदार्थों पे डीके एजेंसियों का असर और दो धातुओं पे भी इनका असर क्या किया देख लिया। अब अगला चैप्टर हमारा क्या कहता है, दोषों की खोज और निदान। दोषों की खोज और निदान। देखिए चैप्टर वाइज था, वो दूसरे अगले चैप्टर का था, ये अगला चैप्टर है, दोषों का खोज करना और उनका निदान करना। ठीक है, चलिए इसको भी देख लेते हैं क्या है। सबसे पहले पूछा गया कि भवन की दोषों की खोज करने के उद्देश्य बताइए, काहे दोष खोज रहे हैं। मैं अगर आपसे पूछूं कि बिल्डिंग में दोष क्यों खोज रहे हो तो आप इसका जवाब क्या देंगे हमें? तो आप देख लीजिए, दोष को खोजने के, किसी बिल्डिंग में क्या दिक्कत है उसको जानने के कई संभावित कारण हो सकते हैं। पहला कारण क्या है, सबसे पहले न्यायिक जांच यानी लीगल इन्वेस्टिगेशन। कभी कोई आके बोल दिया कि इस बिल्डिंग में गलत चीजों का प्रयोग किया गया है जिससे ये बिल्डिंग भविष्य के लिए सही नहीं है, ठीक है, अभी तो सही है, भविष्य के लिए सही नहीं है, तो उनका फिर उस बिल्डिंग की जांच होगी, उनके दोषों की जांच होगी। कैसे? क्षतिग्रस्त भवनों की न्यायिक जांच के लिए जांच कमीशन नियुक्त किया जाता है। जांच कमीशन की स्थापना का उद्देश्य भवन की दुर्घटना के कारणों को खोज करना, दुर्घटना स्थल से मृतकों या घायलों का विवरण एकत्रित करना, दुर्घटना के लिए दोषी व्यक्तियों का विवरण एकत्रित करना, भवन की दुर्घटना से जान माल की क्षति का आकलन करना आदि कार्य विवरण एकत्रित करना है। यानी न्यायिक जांच करने के लिए आपको जैसे दोष ढूंढना है बिल्डिंग में, इस बिल्डिंग में क्या दोष था, गिरने के बाद या गिरने के पहले। गिरने के पहले अगर दोष ढूंढ लेते हैं तो बचा लेंगे उसको। गिरने के बाद तक कब ढूंढा जाता है, जब देखा जाता है कि बिल्डिंग गिरी, ठीक है, इसमें लोग रह रहे थे वो मर गए, अब उसका जिम्मेदार कौन है, किसके ऊपर जुर्माना लगाया जाए, तो भवन की जांच होगी दोषों की कि बिल्डिंग में ऐसा कौन सा चीज कमजोर था, कंक्रीट कमजोर था, देखें कंक्रीटिंग कौन कराया है, ठेकेदार और इंजीनियर दोनों पकड़े जाएंगे, तो पकड़ाएंगे और नपाएंगे। लेकिन बिल्डिंग में यदि कोई ऐसी चीज जैसे शॉर्ट सर्किटिंग से आग लग गई तो फिर बिजली वाला पकड़ा जाएगा। तो बिल्डिंग में क्या दोष था उसको जानने के लिए जब उसका पहला तरीका है कि न्यायिक जांच के लिए, न्याय देने के लिए दोषों को जानना जरूरी है। दूसरा इंश्योरेंस सर्वे। कोई इंश्योरेंस की कंपनी क्या की थी ना, आपने इंश्योरेंस करवाया था अपना कि हमारी जो बिल्डिंग है वो गिरेगी नहीं, इसका इंश्योरेंस कर दीजिए, इंश्योरेंस हो गया। जब गिर गई तो इंश्योरेंस कंपनी आपको हर्जाना देगी भाई, आपके परिवार वालों को, या फिर आप बचे रहे तो आप, तो फिर इंश्योरेंस कंपनी हर्जाना देगी तो वो ऐसे नहीं दे देगी, वो देखेगी कि क्या दिक्कत हुआ था जिसके वजह से। तो इंश्योरेंस सर्वे जो है भवन निर्माण के महत्वपूर्ण कार्यों का insurance contractor all risk policy के अंतर्गत किया जाता है। आर्किटेक्ट और कंसल्टेंट अपने द्वारा तैयार किए गए डिजाइन का इंश्योरेंस करवा लेते हैं। इस प्रकार वे क्लाइंट के क्लेम्स आदि से अपने आप को सुरक्षित कर लेते हैं। मतलब हम हमने क्या किया, डिजाइन बनाया, हम उसका इंश्योरेंस करवा दिए कि ये डिजाइन सही है, इस पर कोई भी दिक्कत आई तो इंश्योरेंस कंपनी जिम्मेदार है, बाद में गिरेगा तो इंश्योरेंस कंपनी समझेगी। तो पहला कारण था आपका न्यायिक जांच, दूसरा था इंश्योरेंस सर्वे, तीसरा संरचनात्मक की असफलता। असफलता के कारण क्या है उसको जानने के लिए भी आपको दोषों को ढूंढना पड़ेगा, ठीक है।
संरचना की असफलता की जांच वैज्ञानिक आधार पर की जाती है। इसके द्वारा डिजाइन और संरचना में की गई गलतियों का आकलन किया जाता है और भवन के असफल होने के कारणों का पता लगाया जाता है। उपरोक्त तीनों प्रकार की जांच भवन की संरचना के असफल होने के पश्चात की जाती है। भवन की अनुरक्षण, नियोजन तथा अन्य सेवाओं के लिए जांच महत्वपूर्ण होती है। प्रारंभिक जांच में उन स्रोतों का पता लगाया जाता है जिनके कारण भवन की संरचना असफल हुई है। अब इसके लिए क्या ये सब पढ़ने की जरूरत नहीं है आपको, उसको छोड़िए। अब यहाँ पर अगला क्वेश्चन बोला गया आपसे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्या है कि भवन के दोषों का निदान करने के विस्तृत पदों का वर्णन कीजिए। भवन में जितने दोष आते हैं ना, उनको कैसे आप निदान करेंगे, मतलब कैसे ठीक करेंगे, उसके विभिन्न चरण यानी विभिन्न स्टेप्स क्या है। स्टेप्स इन्वॉल्व इन इन्वेस्टिगेशन, यानी इन्वेस्टिगेशन, दोषों को ढूंढने और उनको ठीक करने के लिए क्या स्टेप फॉलो करेंगे। तो ये सब लिखा है, इसको पढ़िएगा। मैं स्टेप्स आपको दिखाता हूँ। स्टेप्स, पहला स्टेप क्या है, भौतिक निरीक्षण। इसके बारे में मैं मेन क्लास में भी बताया था। भौतिक निरीक्षण का मतलब होता है बाहर बाहर से जाकर के बिल्डिंग को देखना, समझना, ऊपर ऊपर से। दोषों की पहचान करना, जितने डिफेक्ट्स उनको समझना, उस पर आने वाले भार को देखना कि क्या ये भार वो ले रहा था जो वो सही है कि नहीं, या कितना कम ज्यादा करना पड़ेगा। अगला चीज, वायुमंडलीय दोषों का आकलन, बाहर से जो दिक्कतें आ रही हैं वो उसका, मूल संरचना के दोषों का आकलन, बनाते समय जो गलती हुई और बाहर जो गलती हो रही है उनको समझना। जैसे आप गए यदि तो बा, बाहरी मतलब इन्वायरमेंट ने कुछ ऐसा, मान लीजिए हम बिल्डिंग बनाए थे, मूल संरचना में कोई दोष नहीं था, लेकिन अचानक भूकंप आया और गिर गई, तो कोई दोष नहीं हुआ। यानी आपको दोनों देखना पड़ेगा, बाहर से आने वाले कारक भी और जो अंदर से इसके जो दोष आ रहे हैं उनको भी समझना पड़ेगा जो मूल संरचना में है। फिर आगे है भवन की सुरक्षा, क्या भवन मरम्मत योग्य और अनुरक्षण योग्य है? तो पहला आंसर यस है। मरम्मत और अनुरक्षण का एस्टिमेट तैयार करना, अनुरक्षण प्रारंभ करना, यदि ऐसा है तो यस। यदि नो है, नो है तो लिखा है भवन के ढांचे को छोड़ दिया जाए, भवन को नष्ट कर दिया जाए, भवन का पुनर्निर्माण किया जाए। ये स्टेप हैं जो किसमें इन्वॉल्व होते हैं, यही वो स्टेप हैं जिनको फॉलो करके किसी बिल्डिंग में दोष ढूंढ करके उसको ठीक किया जाता है। तो ये पूरा याद रखिएगा। मैं आपको अगर सरल में दिखा दूं तो ये पूरा ऐसे बना हुआ है, हो सकता है अभी ऐसे छोटा दिख रहा हो लेकिन यही पूरा है। ये आपको नोट्स में पूरा इस तरह से मिल जाएगा, इतना पूरा याद रखिएगा। स्टेप्स हैं दोषों को ढूंढना यानी इन्वेस्टिगेट करना और उनको ठीक करना, ठीक है। तो ये आपका हुआ। खैर इसमें केवल इन्वेस्टिगेशन ही पढ़ना है। अब इस चैप्टर में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है difference between non destructive and destructive testing. Difference of non destructive test and destructive test, इन दोनों में अंतर मुख्य चैप्टर में खास चीजें हैं। नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट क्या होते हैं? ऐसे टेस्ट जो बिल्डिंग पर डायरेक्ट किए जाते हैं जिनसे क्या होती है, संरचना पर कोई खराबी नहीं आती। जैसे माफी चाहूंगा। <clears throat> देखिए, तो नॉन डिस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव टेस्ट क्या होते हैं? डिस्ट्रक्टिव टेस्ट तो वो थे जो किसी चीज पर किए गए कंक्रीट वगैरह पर, तो वो उसको तोड़ के खत्म कर देंगे, ठीक है। तो अब मान लीजिए किसी का कुछ समय बीत गया, मान लीजिए बिल्डिंग बन चुकी है, पुरानी हो गई, और अब चेक करना है कि उसमें जो कंक्रीट है उसका कितना स्ट्रेंथ है, तो लोड लगा के तोड़ दें बीम को, वो नहीं कर सकते हैं। तो there are some non destructive test, अविनाशकारी परीक्षण, which are performed on the structure itself, जो डायरेक्टली स्ट्रक्चर पे ही अप्लाई कर दिया जाता है, उससे स्ट्रक्चर की स्ट्रेंथ वगैरह मालूम चल जाती है। दोनों टेस्ट में मुख्य अंतर क्या होता है? वैसे कई टाइप के नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट होते हैं, क्या मुख्य अंतर होता है उनको देख लेते हैं, ठीक है। नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग तकनीक का प्रयोग किसी मटेरियल या कंपोनेंट की इंटेग्रिटी यानी अखंडता को डिटरमाइन करने के लिए किया जाता है। मतलब ऐसा, मतलब कोई आ, कोई बिल्डिंग है, बीम है, ये आपस में कितनी अच्छे तरीके से जुड़े हुए हैं, इंटीग्रेटेड है, वो हैं भी कि नहीं है, उसको जानने के लिए किया जाता है। डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग में विभिन्न केमिकल या मैकेनिकल गुणों को मापना, जैसे टेंसाइल स्ट्रेंथ या केमिकल कंपोजिशन इत्यादि। जबकि मतलब टेंसाइल स्ट्रेंथ कैसा है किसी चीज का, किसी का कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कैसा है, तो सब तगड़ा करके टेस्ट किया जाता है। लेकिन जो नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट होते हैं ना, वो इंटीग्रिटी को चेक कराते हैं, मतलब कंक्रीट के पदार्थों के बीच में कितनी अच्छी बॉन्डिंग और सघनता है, ये बताता है नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। कंक्रीट पर चाहे पल्स वेलोसिटी टेस्ट करें आप, रिबॉन्ड हैमर टेस्ट करें आप, चाहे आप कोई भी टेस्ट करें, तो ये अखंडता को बताता है कि कितना तेज कंक्रीट के मटेरियल आपस में जुड़े हुए हैं, तो ताकि उनकी मजबूती, एक कंक्रीट का अच्छा सा पोर्शन बहुत मजबूत है, लेकिन वो अपने बगल वाले के साथ सही से नहीं जुड़ा है तो सही से काम नहीं करेगा, ठीक है। दूसरा, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग में नमूने की पहचान करने के लिए मॉडर्न टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है। मैं आपको एक चीज बता दूं यहाँ पे, इन दोनों के बारे में हल्की सी बात। नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग में ना दो टेस्ट होते हैं, पहला एक होता है रिबॉन्ड हैमर। रिबॉन्ड ये कंक्रीट के लिए केवल बता रहा हूँ, वैसे और भी टेस्ट हैं। रिबॉन्ड हैमर में कंक्रीट के ऊपर ऐसे एक हैमर टाइप का होता है जिस पर ऐसे चिपका के कंक्रीट में अटैक किया जाता है। जब वो जाके कंक्रीट पर टकराता है तो वापस आता है बड़ी तेजी से, रिबॉन्डिंग बोलते हैं, वापस आने को रिबॉन्डिंग बोलते हैं। तो जितनी तेज रिबॉन्डिंग होगी उतना मजबूत वो कंक्रीट है। तो कहीं ना कहीं ये एक महंगा उपकरण है। और दूसरी चीज है कि ये इनडायरेक्ट टेस्ट देता है, ठीक है। ये रिबॉन्डिंग के आधार पर ये बताता है कि कितना मजबूत है, ना कि डायरेक्टली मजबूती नहीं मापा है, नापा वो रिबॉन्डिंग है। दूसरा एक पल्स वेलोसिटी टेस्ट होता है, अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी। कंक्रीट का कोई बीम वगैरह है या सैंपल है, उसमें एक सिरे से अल्ट्रासोनिक पल्स ट्रांसमिट की जाती है यानी भेजी जाती है, दूसरे सिरे पर रिसीवर लगा होता है। रिसीवर क्या करता है, यहाँ से ट्रांसमिट की गई रेज को वहां रिसीव करता है। अब अगर कंक्रीट मजबूत है ना तो बड़ी तेजी से रेज भागती है, यानी उसकी गति बहुत तेज होती है, और जब कंक्रीट कमजोर होती है तो गति काफी कम होती है। तो अल्ट्रासोनिक पल्स वेलोसिटी टेस्ट क्या नापता है, कंक्रीट से होकर अल्ट्रासोनिक पल्स की वेलोसिटी मापता है, ना कि मजबूती, लेकिन उस वेलोसिटी के आधार पर मजबूती बता दी जाती है। इससे क्या पता चला कि ये टेस्ट सब इनडायरेक्ट होते हैं, डायरेक्ट नहीं होते हैं और उपकरण महंगे होते हैं, ठीक है। तो नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग में नमूने की पहचान के लिए मॉडर्न टेक्नोलॉजी का प्रयोग किया जाता है। डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग में फिजिकल टेस्टिंग की जाती है, डायरेक्टली अप्लाई कर दिया जाता है। नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट के बाद पार्ट डैमेज नहीं होता, उसको यूज किया जा सकता है। डिस्ट्रक्टिव टेस्ट पार्ट को अनयूजेबल यानी अनुपयोगी बना दिया जाता है। सब अब समझ में आ रहा होगा अंतर कैसे। उन कंपोनेंट्स पर भी परफॉर्म किया जा सकता है जो सर्विस में है, यानी जो चीज लगी हुई है बिल्डिंग में डायरेक्ट उस पर भी प्रयोग किया जा सकता है। आमतौर पर परफॉर्म तभी किया जाता है जब कंपोनेंट या मटेरियल सैंपल उपयोग में नहीं है या आसानी से बदला जा सकता है। यानी ये तभी किया जाएगा जब उस उपकरण को खराब कर देना रहे, उसका उपयोग न चल रहा हो, या फिर अगर उपयोग में हो तो उसको बदलना आसान, ठीक है। रिजल्ट में इंटरप्रेशन की व्याख्या डिफिकल्ट होती है, इसके रिजल्ट आसानी से नहीं मिलते हैं बल्कि निकालना पड़ता है। रिजल्ट का इंटरप्रिटेशन इजी होता है, आसानी से रिजल्ट आ जाता है, मतलब लगाएं लोड जितने पे टूटा वो रिजल्ट है, इसमें तो डायरेक्ट पता ही नहीं चलता। कुशल कर्मियों की आवश्यकता होती है इसमें, किसमें, नॉन डिस्ट्रक्टिव में। बहुत हाई स्किल्ड कर्मियों के बिना भी परफॉर्म किया जा सकता है। अगला चीज और देख लीजिएगा, कुछ विधियों में इन्वायरमेंटल हैजार्ड्स, पर्यावरण खतरे शामिल हैं। मतलब और पर्यावरण खतरे का मतलब ऐसी कई विधियां हैं नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट की जो इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचाती हैं। नॉन इन्वायरमेंटल खतरे जुड़े हैं, मतलब इन्वायरमेंटल खतरे इसमें नहीं होते हैं। महंगे उपकरण होते हैं, उपकरण कम महंगे, उपकरण महंगे नहीं होते, ठीक है ना, महंगे नहीं होते। उदाहरण विजुअल ऑप्टिकल टेस्टिंग, उसके बाद penetrate testing, magnetic particle testing, eddy current testing, acoustic emission testing, ये सब कैसे टेस्ट हैं, नॉन डिस्ट्रक्टिव। जबकि tensile test, compressive test, shear and bending test, ये सब कौन से टेस्ट होते हैं, डिस्ट्रक्टिव टेस्ट होते हैं। तो ये इस चैप्टर में पूरी बात हो गई, क्लियर है बात अब आपकी। अगला और क्वेश्चन देखते हैं, अब अगले चैप्टर पे चलते हैं। आपका अगला चैप्टर है defects in building and their root cause, ये चैप्टर नंबर फोर आपका होगा, ये चैप्टर नंबर फोर होगा। उसके बाद फिफ्थ चैप्टर पे चलेंगे, भवनों के दोष और उनके मूल कारण। देखिए बिल्डिंग में अलग अलग कंपोनेंट हैं, ठीक है, कंपोनेंट मतलब दीवार है, बेसमेंट है, डैम्प प्रूफ कोर्स है, अलग अलग तरह के कंपोनेंट हैं और उनमें अलग अलग तरह के दोष आते हैं। तो उन दोषों के उत्पन्न होने के क्या कारण है? जैसे मैं बोलूं कि सीलन लगने के क्या कारण है, तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं। तो दोष जानने हैं और उनके कारण जानने हैं। बात समझ रही, इस चैप्टर में दोष और उनके कारण जानने हैं। चलिए आइए देख लेते हैं हम लोग क्या है।
सबसे पहले भवनों के दोषों से आप क्या समझते हैं परिभाषित कीजिए। भवन के अंदर दोष कौन कौन से हैं? तो भवन के दोषों की व्याख्या ऐसे सभी प्रकार की रुकावटों, दोष मतलब रुकावट, रुकावटों के संदर्भ में की जा सकती है जो भवन के क्रियात्मक निष्पादन को ह्रास करते हैं। मतलब बिल्डिंग को सही से काम करने में रुकावट पैदा करने वाली हर चीज दोष है। भवन के असफल होने की व्याख्या माने फेल होने की व्याख्या उसका निर्माण पूर्ण हो जाने के बाद के ह्रास के संदर्भ में की जा सकती है। ह्रास मतलब होता है डिप्रिसिएशन यानी गिरावट, संदर्भ में की जा सकती है। अतः भवन का ऐसा निष्पादन माने एग्जीक्यूशन जो उसकी संरचनात्मक सुरक्षा न प्रदान कर सके, उसे स्थायित्व प्रदान कर सके, उसका उपयोग करने वालों को वांछित लाभ न दे सके, उसकी असफलता को प्रदर्शित करता है। अधिकांश दोष ऐसे होते हैं जिन्हें रोका जा सकता है, परंतु दोषों को पूर्णतया रोका जाना भी संभव नहीं होता। असावधानी के कारण और कार्य का सही ज्ञान न होने के कारण भी दूरियां होती हैं, दोष होते हैं। भवन संरचना के अंतर्गत सही पद्धति के साथ यदि पदार्थों का प्रयोग नहीं किया गया है तो दोषों को उत्पन्न होने की अधिक संभावना होती है। दोषों को मूलतः दो श्रेणियों में बांटा गया है। कौन कौन से दोष होते हैं उसमें? पहला दोष जो होता है ना, उसमें होता है एलिमेंटल, यानी भवन के तत्वों के दोष और उनमें प्रयोग किए गए पदार्थ, यानी elemental, elemental and material defects, materialistic defects, defects पहला वाला है। माने बिल्डिंग में पहला दोष हो सकता है कि उसमें खराब पदार्थ लगाए गए हो, यानी उसके तत्व ही गड़बड़ हो। दूसरा होता है कि बनावट खराब हो, यानी स्ट्रक्चरल डिफेक्ट्स, स्ट्रक्चरल डिफेक्ट्स, यानी पदार्थ तो अच्छे प्रयोग हुए लेकिन बनावट का तरीका खराब था। दो तरह के दोष इसमें मुख्य रूप से बांटे जा सकते हैं। तो ये थे दोषों के प्रकार, ठीक है। अगली बात कह रहा है कि कुछ तीन प्रकार के दोष, दोष और उनके कारण बताइए। तीन प्रकार लिखा है, आप आपसे कोई भी एक पूछ सकता है। इसमें आंसर में पहला लिया है फाउंडेशन, बेसमेंट और डैम्प प्रूफ कोर्स, तीन चीज लिया है अपने आप से। इसमें उत्पन्न हुए दोष और उनके कारण आपको बताने हैं। तो पहला आपको लिया है, पहला डिफेक्ट किसका, फाउंडेशन का। तो फाउंडेशन का अतिरिक्त सेटलमेंट या विभाजित settlement, differential settlement of foundation, मतलब फाउंडेशन यदि दो हैं कॉलम के, बिल्डिंग के कॉलम के नीचे फाउंडेशन, एक फाउंडेशन ज्यादा धंस रहा है दूसरा कम, तो इनको बोलते हैं डिफरेंशियल सेटलमेंट। एक साथ धंस रहे हैं तो उसको डिफरेंशियल नहीं बोलेंगे, उसको सेटलमेंट बोलेंगे। तो डिफरेंशियल सेटलमेंट का कारण क्या हो सकता है, ठीक है। पहला दोष देखे हम लोगों ने फाउंडेशन, बेसमेंट और डैम्प प्रूफ कोर्स में, पहला दोष बताए, दोष और उसके कारण क्या है। मृतिका की ओवरलोडिंग यानी सॉइल पर ज्यादा लोड आ गया। फाउंडेशन की अपर्याप्त चौड़ाई यानी पर्याप्त चौड़ाई का फाउंडेशन नहीं था, धंस गया। संरचना में परिवर्तन, जैसे दीवारों में बड़े साइज की ओपनिंग बनाना, यानी कोई दीवार वगैरह थी उसमें बाद में खिड़की बाद में लगे खोलने आप, तो इन वजहों से डिफरेंशियल सेटलमेंट हो सकता है। अगला दोष, भवन में अतिरिक्त मंजिल की संरचना करना, मतलब ये दोष नहीं है, ये ये भी एक कारण है। यानी पहला दोष था डिफरेंशियल सेटलमेंट का, इसके तीन रीजन, चौथा रीजन था कि बिल्डिंग जिस फाउंडेशन तक बनाई गई थी उसके ऊपर एक और आप क्या कर रहे हैं, दूसरा भी एक और फ्लोर बना रहे हैं, एक और फ्लोर बनाने लगे, फाउंडेशन वही है, धंसेगा। दूसरा दोष क्या है, डिफेक्ट, बेसमेंट, बेसमेंट यानी दीवारों का भीतरी घुमाव, अर्थात दीवारों का एक तरफ झुकना। बेसमेंट के अंदर, जैसे ये जमीन के अंदर वाला एक फ्लोर होता है उसको बेसमेंट बोलते हैं। कई बार उसकी दीवारें अंदर ऐसे मुड़ने लगती हैं, ऐसे सीधी थी एकदम ऐसे अंदर की तरफ ऐसे मोड़ने लगी। क्यों? क्योंकि बाहर मिट्टी भरी रहती है, उसका दबाव लगता है, चारों तरफ मिट्टी है, अंदर तुम गड्ढा खोदे हो, उसके अंदर घर बनाए हो, तो अंदर से दाब लगता है तो अंदर की तरफ झुकने लगती है, तो लैटरल मूवमेंट होती है उनकी। दोष है कि दीवारों का अंदर की तरफ झुकना, कारण अधिक पार्श्व दाब, यानी कि अंदर बाहर से ज्यादा दाब लग रहा है, बेसमेंट वाल्स पर अधिक दबाव, एक ही बात है, पार्श्व दाब ही, दबाव ही पार्श्व लगता है या फिर ऊपर से। अगला दोष क्या है, रेफ्ट स्लैब में क्रैक्स, यानी स्लैब में यदि क्रैक्स आ रही है तो उसका क्या कारण बन सकता है, ठीक है ना। अपूर्ण डिजाइन, उसका डिजाइन सही नहीं है, संरचना ज्वाइंट्स का कमजोर होना, जोड़ कमजोर है, एक्सपेंशन ज्वाइंट का कमजोर होना, यानी जो एक्सपेंशन ज्वाइंट दिए गए हैं वो कमजोर है। अब ये था किसके बारे में, फाउंडेशन के बारे में। अब बात करें किसके, वॉल्स के बारे में। दूसरी चीज, वो पहला वाला था फाउंडेशन, बेसमेंट और डैम्प प्रूफ कोर्स में दीवारें, लोड बियरिंग वॉल्स का दोष के बारे में बताया गया है। दोष क्या है, ब्रिक चिनाई में जोड़ों पर क्षैतिज और दिशा में विकर्ण क्रैक्स, यानी जब ऐसे ऐसे ईंट की दीवार होती है ना ऐसे, तो उनमें होता क्या है कि ऐसे कई बार ना ऐसे इस टाइप से उसमें तिरछी दरारें फटती हैं। देख रहे हैं ये दरारें तिरछी फटती हैं, क्यों फटी, देखिए रीजन, कारण क्या है, फाउंडेशन का नीचे धंसना, इधर की फाउंडेशन नीचे धंस गई, उधर के ऊपर रह गई। सपोज इस दीवार के नीचे ऊपर रह गई और ये नीचे फाउंडेशन चला गया, तो ऐसे फट जाएगा। दीवारों पर पौधे या वनस्पति उगना इत्यादि, फाउंडेशन के नीचे ढीली सॉइल का होना, यानी फाउंडेशन के नीचे की सॉइल यानी मिट्टी ढीली है, ये सब दोष और कारण दोनों हो गए। फिर अगला दोष क्या है, दीवार का फटना, दीवार फट रही है, क्षैतिज से सरकना, कारण क्या बन सकता है दोष का, क्षैतिज से सरकना मतलब कई बार दीवार में लेटरल मूवमेंट हो सकती है। तीसरा, वॉल फिनिशिंग्स में क्या क्या दोष होते हैं, प्लास्टर के दोष और कारण, प्लास्टर में दोष और कारण, दोष क्या है, प्लास्टर की क्रेजिंग, प्लास्टर पर महीन महीन दरारें आ गई हैं, ये इसका एक दोष है। कारण क्या हो सकता है, कंक्रीट सिकुड़ रही है अंदर से। बड़े क्रैक्स का कारण क्या हो सकता है, बड़े क्रैक्स यानी बड़े बड़े देखिए एक दोष है एक कारण है, एक दोष के कई बार कई कारण हो सकते हैं, लेकिन अभी एक एक कारण पढ़ रहे हैं। प्लास्टर की क्रेजिंग क्यों हो रही है, क्योंकि अंदर कंक्रीट सिकुड़ रही है।
दोष है बड़े क्रैक्स, मतलब बड़ी दरारें क्यों आ रही हैं, कारण क्या है? संरचना के मेंबर्स का सरकना, यानी संरचना के अंदर जो मेंबर है वो सरक रहे हैं। फाउंडेशन का नीचे बैठने से भी बड़ी दरारें फटती हैं। कंपन और आघात, यानी भूकंप वगैरह आ गया या कहीं पर कोई बड़ी मशीन चलने लगी अगल बगल, तब भी ऐसा हो सकता है। अब एक सीधा सा कारण आपसे पूछा, ये क्वेश्चन है आपका कि दीवारों पर होने वाले दोषों का कारण बताइए, दीवार में कौन कौन से दोष होते हैं उनके कारण। तो ये अभी पीछे पढ़े हम लोग कि दीवारों में उत्पन्न वाले दोष, लोड बेरिंग वाले में क्या दोष आएगा, ब्रिक की चिनाई में जोड़ों पर क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर विकर्ण क्रैक, बताएं कारण। ये सब कारण अभी बताएं हम, कारण सब बताएं, एक बार रीडिंग लगाना आपको, देख लीजिए सब एक बार बस रोक करके रीडिंग लगा लीजिए, और पीडीएफ को आप डाउनलोड कर सकते हैं, मैंने पहले ही बताया। तो एक बार इसका रीडिंग लगाइए, पीछे अभी दीवार वाला भी उसी में देखे हम लोग। अब आगे कारण बताया दीवार का सरकना और इसके क्या कारण, दीवार सरकेगी क्या क्या, दीवार का पतला होना, अपर्याप्त सपोर्ट, स्ट्रक्चर पर ओवरलोडिंग, कंपन हो जाए। फिर अगला दोष है डीपीसी लेवल पर दीवार का सरकना, जहां डीपीसी है वहां दीवार सरक रही है। तो एक बार बस इसकी रीडिंग लगा जाइएगा मेरे कहने से पीडीएफ का, उसके बाद आपका एग्जाम बुरा नहीं जाएगा। तो जितने भी तरह के दोष, जैसे कॉलम और बीम में आप देखेंगे, अब इसको थोड़ा सा देख लीजिए, कॉलम और बीम में उत्पन्न होने वाले दोष और कारण, इसी ये चैप्टर ही का नाम है दोष और कारण, क्या दोष आएगा उसके क्या कारण, बीम और कॉलम, कॉलम और बीम में। तो सबसे पहले हम लोग कॉलम की बात करेंगे, देख लीजिए कॉलम पर, कॉलम में क्या क्या दोष हैं। पहला दोष क्या आया कॉलम में, पहला दोष क्या आया बताइए। पहला दोष क्रैक्स, कॉलम में क्रैक्स क्यों आएगा, कारण संकुचन यानी श्रिंकेज हो रहा है, कॉलम सिकुड़ रहा है, ठीक है, पहला कारण हो सकता है। विविध तापमान यानी टेम्परेचर में वेरिएशन हो रहा है, कॉलम पर कभी ठंडा कभी गर्मी, तो उससे सिकुड़ रहा है कॉलम, या सिकुड़ने से दरारें फटे, जैसे आप ही का स्किन जाड़े में सिकुड़ता है तो फट जाता है, तो फिर आप उस पर पेट्रोलियम लगाते हैं ताकि नमी लॉक हो जाए। संक्षारण यानी कॉलम के अंदर कोरोजन हो रहा है, अधिभार यानी बहुत ज्यादा लोड आ गया कॉलम पे, एसेंट्रिक लोडिंग हो गई, कॉलम पर लोड एक तरफा हो गया ताकि एक तरफ झुका दूसरे तरफ दरारें फट गई, ये सब रीजन हुए कॉलम पे। अगला दोष क्या है कॉलम का, पहला तो क्रैक था, दूसरा दोष क्या है स्पालिंग। स्पाल यह दोष कॉलम के क्रैक होने, उसके टूटने या कॉलम के सिरों या किनारों के झड़ने के कारण होता है। कारण क्या हो सकता है, संक्षारण हो सकता है, कार्बोनेशन, क्लोराइड आक्रमण, अन्य भौतिक नुकसान, ये सारे चीजें हो सकती हैं। मतलब कहीं से भी कॉलम का टूटना फूटना, दरारें नहीं, कहीं से टूट फूट हो रही है, किनारे उसके टूट रहे हैं, तो कार्बोनेशन का मतलब होता है कि कॉलम पर पानी गिरा और हवा में जो कार्बन डाइऑक्साइड है उससे बढ़ा के वो कार्बोनिक एसिड बना दिया, और कार्बोनिक एसिड से क्या होता है, झड़ने लगता है किनारा। क्लोराइड अगर अटैक हो गया या फिर कोई टकराव आ रहा है कॉलम पे, झटका लग रहा है, तो भौतिक नुकसान उसको बोलते हैं। ये सब कॉलम के लिए था। दूसरी चीज है दोष कॉलम में और कॉलम का क्रशिंग होना, कॉलम क्रश कब करता है, ये भी एक दोष है। क्रश मतलब कुचल जाना। कारण क्या हो सकता है? अधिक भारी तो कारण है जो कंक्रीट की संपीड़न सामर्थ्य अधिक हो। अगला दोष क्या है कॉलम में? कॉलम का झुकना यानी बेंट करना, बकल कर जाना, उसका डिजाइन सही नहीं है, या सिलेंडरनेस रेशियो उसका क्या है, ज्यादा हो गया है, अधिक बेंडिंग हो गया है, इसेंट्रिक लोड लग गया है, या ज्वाइंट रोटेशन यानी जोड़ों पर यह झुक गया है। ये सब कॉलम के किसके दोष थे? क्रश करने के कारण। अगला दूसरा चीज है बीम। बीम यह कॉलम को संवारने वाले क्षैतिज बार होते हैं। कॉलम को संवारने मतलब पकड़े, यह आरसीसी के आयताकार शेप में बने होते हैं। दोष क्या क्या बीम में आएगा? वही चीज जो जो तुम डाले हो ना, सही चीज जैसे कॉलम में वही चीज बीम में भी डालना, बस कॉलम क्रश करता है और बीम बेंट होती है। कॉलम क्रश होता है हाईली सिलेंडरनेस रेशियो के कारण, और बीम जो बेंट होती है वो हाईली बेंडिंग मोमेंट या फिर low depth to span ratio के कारण, स्पैन टू डेप्थ रेशियो के कारण। High span to depth ratio रहेगा तो फेल कर जाएगी बिल्ड। क्यों? क्योंकि उसका डिफ्लेक्शन ज्यादा हो जाएगा। रीजन पढ़ लेते हैं एक बार। पहला दोष क्रैक्स, संकुचन के कारण जो कि कॉलम में था। दोष स्पेलिंग, बियरिंग की क्रशिंग उस और बंकन, पार्श्व झुकाव, ये सब कारण। कारण क्या है? बीम में क्या क्या कारण हो सकते हैं? देखिए इतने कारण हो सकते हैं। प्रबलन का संक्षारण, अपर्याप्त बियरिंग, जहां रखा गया वहां सही से बियरिंग नहीं है, संरचना का असफल, अधिक स्पैन, बड़ा स्पैन है खूब लटक जा रहा है, अधिक लोडिंग, दोषपूर्ण वर्कमैनशिप, कायदे से काम नहीं हुआ है, कमजोर फ्रेमवर्क, अधिक कंपन यानी एक्सेसिव वाइब्रेशंस, ये सब रीजन हो सकते हैं बीम के कारण। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग अगला चैप्टर जो है पांचवा, चैप्टर फाइव। चैप्टर फाइव, भवनों की मरम्मत, अनुरक्षण और परीक्षण करने वाले पदार्थ, यानी कौन कौन से पदार्थ हैं जो रिपेयरिंग में प्रयोग किए जाएंगे। तो आप पदार्थों की एक सूची भी रहेगी और एक एक पदार्थों को भी पढ़ेंगे। तो चलिए आइए पदार्थों को देख लेते हैं हम लोग क्या है अलग अलग पदार्थ। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पे दस प्रकार के रिपेयर पदार्थों के नाम बताइए। ये दस नहीं भी लिखा आएगा, विभिन्न प्रकार के रिपेयर पदार्थों के नाम बताइए। देखिए प्रकार का मतलब ये नहीं होता है कि उसका नाम लिख दें आप, प्रकार मतलब क्लासिफिकेशन, यानी रिपेयरिंग वाले कितने पदार्थ हो सकते हैं। सबसे पहला पदार्थ हो सकता है कि एडेसिव हो, तो एडेसिव में कई पदार्थ आ जाएंगे, सीलेंट में कई पदार्थ आ जाएंगे, बाइंडर्स में कई पदार्थ आ जाएंगे, तो उसका एक क्लास होगा, तो उससे बांटा गया। संरचना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संरचना कार्य में प्रयोग किए जाने वाले मूल पदार्थों के विषय में हम जानते हैं कि इनका प्रयोग भवन निर्माण में सामान्य रूप से किया जाता है। कई ऐसे पदार्थ हैं जैसे स्टील है, सीमेंट है, कंक्रीट है, ईंट है, स्टोन है, टिम्बर, ये सब कैसे पदार्थ हैं? ये सब बिल्डिंग में मूल पदार्थ है। मूल मतलब जो बनाने में प्रयोग किए जाते हैं। इन सब का प्रयोग रिपेयर कार्य में भी होता है। यहाँ ऐसे पदार्थों का विवरण दिया जा रहा है जिनका प्रयोग विशेष कर से मरम्मत कार्यों में ही किया जाता है, इन्हें रिपेयर मटेरियल कहते हैं। रिपेयर मटेरियल जानते हैं ना, देखिए वो मूल पदार्थ भी हो सकते हैं रिपेयरिंग का, अब सीमेंट मूल में भी होता है और रिपेयरिंग में भी, लेकिन हम मुख्य रूप से उन पदार्थों का प्रयोग करेंगे जो किसमें प्रयोग किए जाते हैं, केवल रिपेयरिंग में प्रयोग किए जाते हैं, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर देखते हैं संक्षारण रोधी यानी एंटी कोरोजिव कोटिंग्स, ऐसे पदार्थ जिनका परत चढ़ाना जो कोरोजन को रोकते हैं उनको एंटी कोरोजिव कोटिंग कहते हैं। आसंजक यानी एडहेसिव, रिपेयर मोटार और कंक्रीट, ये सब टाइप है। रिपेयर मोटार मतलब रिपेयर करने वाले मसाले और कंक्रीट। क्यूरिंग कंपाउंड जो तराई करने में कंपाउंड प्रयोग किए जाते हैं। ज्वाइंट सीलेंट, ज्वाइंट सीलेंट मतलब जोड़ों को भरने वाले। ग्राउट्स मतलब जिनमें ग्राउटिंग की जाती कहीं दरारों में। Water proofing system for roofs यानी छतों में उस जो पानी की लेयर को रोकने के लिए पदार्थ मिलाए जाते हैं वो पदार्थ। उसके बाद आपका रहा विशिष्ट concrete, special concrete, migratory corrosion inhibitor यानी मतलब ऐसे ऐसे पदार्थ जो कोरोजन को रोक देते हो या फिर जितना कोरोजन हुआ उसके आगे ना बढ़ने देते हो। उसके बाद आ रहा है प्रोटेक्टिव कोटिंग्स का मतलब जो प्रोटेक्टिव कोटिंग का मतलब जैसे पेंट वगैरह जो प्रोटेक्ट करते हैं उसको, ठीक है। तो इतने टाइप के पदार्थ हो सकते हैं, कौन से जो प्रयोग होते हैं रिपेयरिंग, ठीक है। अब हम वन बाय वन बात करेंगे। जैसे सबसे पहले हमसे बोला गया अगला क्वेश्चन कि रिपेयर पदार्थों के विशिष्ट लक्षण और गुण समझाइए। एक चीज जान लीजिए कि कोई भी रिपेयर पदार्थ मूल पदार्थ से मेल खाता होना चाहिए, यानी उसकी कंपेटेबिलिटी उसके साथ अच्छी होनी चाहिए। बात समझ आ रही है ना। रिपेयर मटेरियल के लक्षण और गुण and properties for repair material. यहाँ रिपेयर मटेरियल्स के लक्षणों और गुणों का सामान्य विवरण दिया गया है जो इनके समझने में सहायक होगा। हमें ज्ञात है कि मरम्मत के साधन अर्थात रिपेयर मटेरियल्स के भौतिक लक्षण जैसे उसका सामर्थ्य हुआ, विस्तार का गुणांक, इलास्टिक मॉडुलस, बेस मटेरियल के समान गुणों वाले और उनके साथ मेल खाते हुए होने चाहिए, ठीक है। इनका उद्देश्य है, इनका उद्देश्य है, देखिए कोई भी पदार्थ हम यदि बिल्डिंग को रिपेयर करने में प्रयोग कर दे रहे हैं तो जैसा मान लो कोई लोहे का दरवाजा है, ठीक है, उसमें कोई छेद हो गया, कुछ ऐसी बात हो गई, तो तुम उसमें प्लास्टिक ले जाके जोड़ोगे। जो लोहे का बना है उस पर लोहे से ही ना रिपेयर होगा, यानी वेल्डिंग करनी पड़ेगी। प्लास्टिक का टूटा होता तो फेविक्विक से चिपका देते। मतलब मूल और जो रिपेयरिंग मटेरियल है that should be compatible to each other होने चाहिए, यही बात यहाँ बताया गया है, ठीक है ना। मेल खाते हुए मतलब कंपेटेबल होना चाहिए। इनका उद्देश्य है पुराने और नए कार्य के बीच समानता स्थापित करना और उनके बीच मजबूत बॉन्ड की स्थापना करना तथा बाउंड्री प्रतिबलों को सीमित रखना। एक उत्तम प्रकार के रिपेयरिंग मटेरियल में निम्न गुणों को सम्मिलित रूप से होना चाहिए, समावेश होना चाहिए। क्या क्या गुण होने चाहिए रिपेयरिंग मटेरियल में, यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। यांत्रिक गुण जो बेस मटेरियल के गुणों वाले अथवा उसके निकटतम गुणों वाले हों, मतलब लगभग बेस मटेरियल की तरह या लग, या एकदम वही या उसके जैसा, ठीक है।
इन पदार्थों का उत्तम आसंजन इनके शुष्क, आर्द्र और भीगी अवस्था में बना रहना चाहिए। इनका संकुचन कम होना चाहिए, विशेष रूप से क्यूरिंग क्रिया के बाद लंबी अवधि तक भी इनका संकुचन निम्न होना चाहिए। ऐसा संभव नहीं है कि एक ही मटेरियल में यह सभी गुण विद्यमान हो, नहीं है। इसलिए एक प्रकार के रिपेयरिंग मटेरियल के विविध उपयोग हो सकते हैं। रिपेयरिंग मटेरियल की विशेषताएं तथा गुण जटिल प्रकृति के होते हैं। रिपेयरिंग के बाद रिपेयर किए गए एलिमेंट में पदार्थ के वही गुण प्रदर्शित होने चाहिए जो रिपेयर पदार्थ में विद्यमान है। समझ गए होंगे बात को। ये क्या अगली चीज क्या कह रहा है हमसे, रीबार से आप क्या समझते हैं? रीबार, रीबार क्या है? रीबार पद से आप क्या समझते हैं? संक्षारण रोधी कोटिंग्स का लेप। रीबार मतलब स्टील की जो बार होती है ना, उसी को समझिए फिलहाल के लिए रीबार। संक्षारण रोधी कोटिंग्स का लेप स्टील प्रबलन, संक्षारण रोधी का मतलब एंटी कोरोजिव कोटिंग, और स्ट्रक्चरल स्टील की सतह पर किया जाता है, जिससे संक्षारण के विरुद्ध उनका प्रतिरोध बढ़ने में सहायता मिले। कंक्रीट में प्रयोग किए जाने वाले प्रबलन बार यानी रेनफोर्सिंग बार, जिसे संक्षेप में रीबार कहते हैं, संक्षारण रोधी होना चाहिए। मतलब जो कंक्रीट में प्रयोग होने वाली स्टील होती है उसी को रीबार बोलते हैं। रीबार मतलब reinforcing bar, re for reinforcing bar मतलब तो बार ही है। इस उद्देश्य से रीबार पर प्राइमर का लेप किया जाता है। रीबार क्या होता है आप समझ गए, और रीबार के ऊपर एंटी कोरोजिव कोटिंग की जाती है ताकि उसका संक्षारण ना हो और कंक्रीट मजबूत बनी रहे। रीबार प्राइमर के गुण, रीबार प्राइमर मतलब समझते हैं, रीबार के ऊपर किया जाने वाला पेंट ही रीबार प्राइमर कहलाता है, ठीक है। रीबार प्राइमर के आदर्श गुण इस प्रकार होने चाहिए। नमी के प्रवेश को रोकने में सक्षम हो, मतलब ऐसा कोटिंग हो जो नमी को ना पहुंचने दे रीबार तक। रीबार प्राइमर मतलब रीबार के ऊपर लगाया जाने वाला प्राइमर, वो नमी को ना जाने दे, नमी के प्रवेश पर रोकने में सक्षम हो। अंडर अंडर कटिंग अर्थात प्राइमर के नीचे जंग को फैलने फैलने से रोकने के गुण होने चाहिए। स्टील के साथ संबंध बनाने वाला अच्छा बंधक प्राइमर होना चाहिए। संपर्क में आने वाले स्टील पर संक्षारण के प्रभाव को रोकने में सक्षम हो। सरलतापूर्वक इसका लेप फैलते हुए इस्पात की सतह पर लगना चाहिए। पांच प्रकार के रीबार प्राइमरों के नाम बताइए। ये भी सारा रीबार का एक ही साथ कर दिया मैंने। रीबार में क्या क्या, सीमेंट, मोटार, स्लरी। कई बार छड़ों को कंक्रीट में डालने से पहले सीमेंट और पानी के घोल में डुबा दिया जाता है। इससे क्या होता है ना, छड़ उसके संपर्क में आ गई, उसके बाद कंक्रीट में दबा दिया जाए तो छड़ के ऊपर कंक्रीट सीमेंट का मसाले का लेप है, कंक्रीट उसको अच्छे से पकड़ लेगी और वो छड़ में नमी नहीं जाएगी कभी, क्योंकि अंदर से एक बार घोल में भी डुबाया गया। पॉलीमर से मिश्रित और संशोधित की गई सीमेंट स्लरी, पॉलीमर मिलाया हुआ स्लरी। पॉलीमर क्या होता है आपको पढ़ा चुके हैं। अनिष्क्रिय इपॉक्सी, इपॉक्सी एक ऐसा पदार्थ है जो लगभग हर तरह का पदार्थ में काम करता है। निष्क्रिय इपॉक्सी जिंक से समृद्ध, जिंक मतलब गैल्वनाइज्ड, उसमें कुछ मिला दिया जाए वो चीज, ठीक है, वो हो गया रीबार। अब आते हैं क्यूरिंग कंपाउंड। क्यूरिंग कंपाउंड क्या होता है? तराई करते समय कंक्रीट में कुछ ऐसे पदार्थ मिला दिए जाएं या उसका कंक्रीट पर, जैसे कंक्रीट की तराई करनी है, कुछ मत करिए, कंक्रीट पर एक लेप लगा दीजिए। वो लेप ऐसा होता है जो कंक्रीट के अंदर नमी को बाहर निकलने ही नहीं देता है, और जब नहीं निकलने देगा तो पानी उसी के अंदर रहेगा, कंक्रीट का हाइड्रेशन अच्छा हो जाएगा, सीमेंट का एक्चुअली। तो क्यूरिंग कंपाउंड ऐसे होते हैं जो कंक्रीट के अंदर पानी को लॉक कर देते हैं, जिससे पानी का लॉस नहीं होता और हाइड्रेशन के लिए पर्याप्त पानी उपलब्ध रहता है। इसको बोलते हैं क्यूरिंग कंपाउंड्स, यानी तराई करने वाले यौगिक, ठीक है। अब क्यूरिंग कंपाउंड्स पर टिप्पणी अथवा क्यूरिंग की विधियां दोनों समझाइए। क्यूरिंग की विधियां तो देखिए कंक्रीट टेक्नोलॉजी का टॉपिक है। क्यूरिंग करने की विधियां और बोरा बिछा करके पानी पॉन्डिंग कर देने से, स्टीम क्यूरिंग, ये सब कंक्रीट में पढ़ाया गया है। कंपाउंड्स के बारे में बात करें, क्यूरिंग कंपाउंड्स, सीमेंट और कंक्रीट का हाइड्रेशन करने में क्यूरिंग की आवश्यकता होती है। अतः क्यूरिंग वह क्रिया है जिसमें कंक्रीट मुक्त जल को हाइड्रेशन के लिए रोका जाता है, जो कंक्रीट स्ट्रक्चर में उसके हाइड्रेशन के लिए उपयोगी होती है। क्यूरिंग से कंक्रीट का कवर मजबूत बनता है, स्ट्रक्चर को कवर करने वाली कंक्रीट प्रबलन को संक्षारण से बचाती है। कवर की क्वालिटी और मोटाई उच्च स्तर की समुचित मात्रा में होनी चाहिए, जिससे स्टील की सतह पर छाती क्षारीय वातावरण बना रहे। उसके बाद कह रहा है क्यूरिंग की विधियां, ये डायरेक्ट विधियां समझाया है। विधियां तो चलो तुम पढ़ लेना, स्प्रे करना, पानी में डुबाना, लेकिन तुम क्यूरिंग कंपाउंड को ज्यादा लिखना है इसमें। विधियां बड़ी चीज नहीं है तो तुमको पीडीएफ में मिल जाएगा। क्यूरिंग कंपाउंड के बारे में बोला ही नहीं है आंसर में। क्यूरिंग कंपाउंड ऐसे केमिकल यौगिक होते हैं जिनका कंक्रीट के ऊपर लेप कर देने से ये कंक्रीट को पूरी तरह से ढक देते हैं और पानी को इसके अंदर लॉक कर देते हैं, जिससे पानी बाहर नहीं निकल पाता और इसके हाइड्रेशन के लिए पर्याप्त पानी उपलब्ध रहता है। ये था क्यूरिंग कंपाउंड का परिभाषा जो इसने नहीं बताया, चलिए आप बता लीजिएगा, ठीक है। अगली चीज है क्या, क्यूरिंग की विधियों को बताया है, तमाम तरह की विधियां हैं, सारी विधियों को बताया है, आप एक बार इसको पढ़ लीजिएगा, केवल विधियों पर फोकस किया है, ठीक है, तो इसको कर लीजिएगा। हाँ, यहाँ पे लिखा भी है क्यूरिंग कंपाउंड रिपेयर जॉब्स के लिए अधिक उपयुक्त पाए जाते हैं क्योंकि ये अधिक क्षेत्र और छोटे पैच में। ये कौन कौन से होते हैं, लाइट रिफ्लेक्टिव और एल्यूमिनाइज्ड, डिग्रेडेड या स्थायी, सॉल्वेंट या वाटर बेस वाले, वैक्स या रेजिन बेस वाले, ये सब क्यूरिंग कंपाउंड के टाइप है, ठीक है। अब आता है हमारा विभिन्न प्रकार के सीलेंट। सीलेंट मतलब जानते हैं, जो सील करते हैं वो सीलेंट, सील मतलब किसी भी गैप को फिल करके बंद करना, उसको कहते हैं सील करना, ठीक है ना। प्रयोजन के आधार पर सीलेंट अनेक प्रकार के हो सकते हैं। इनका वर्गीकरण विशिष्ट अनुप्रयोगों या निष्पादन और मार्केटिंग ट्रेड के नाम के आधार पर किया जाता है। जैसे एम सील का नाम सुने हैं, एम सील जो कहीं लीक होता है तो उसमें लगा दिया जाता है तो वो लीकेज रुक जाती है। तो उसी तरह सीलेंट कई प्रकार के होते हैं। एम तो उसका नाम है एम सील, उसमें मिला दूसरा कुछ रहता है। एम सील तो बाजारू नाम है ना, जैसे बाजार में जाएंगे जेपी सीमेंट, बिरला सीमेंट, आप पढ़े हैं Portland pozzolana cement, water resistant cement. तो सीमेंट का एक ट्रेड नेम होता है या किसी भी पदार्थ का, और एक उसमें मटेरियलिस्टिक नेम होता है। तो सीलेंट के हम मटेरियलिस्टिक की बात करेंगे, बाजार में क्या नाम उससे मतलब नहीं। तो मार्केट के नेम से आधार किया जाता है। सीलेंट का अध्ययन सामान्यतः इनमें निष्पादन गुणों के आधार पर किया जाता है। विभिन्न प्रकार के सीलेंट इस प्रकार है। कौन कौन से सीलेंट है देखिए, इतने सारे हैं। जो भी चीज गैप में भर के तुम बंद कर सको, सब सीलेंट का काम करेगा। जैसे तेल, रेजिन या मैस्टिक, बिटुमिन या रबर, बिटुमिन यानी अलकतरा समझते हो ना, डामर, acrylic resin sealant, flexible epoxide sealant, polysulphide, polyurethane, sealing strip, silicone sealant, hot pot sealant. इतना तुम में से चार पांच नाम याद रख लेना बस, अभी याद ही करना पड़ेगा, इसका कोई तरीका नहीं है, ठीक है। अब दोस्त बात करते हैं हम लोग सीलेंट के गुण। एक सीलेंट के अंदर क्या गुण होना चाहिए? सीलेंट मतलब क्या होता है बताओ? सीलेंट मतलब क्या होता है? जिसके अंदर सील करने का गुण हो। अब वो गुण किसके अंदर क्या होगा चला देख लीजिएगा एक बार। चलो क्या गुण है, ठीक है ना। पहला, भंडारण करने के अंतर्गत मजबूत और टिकाऊ बना रहे जब रखा जाए इसको। मिक्स करने व तैयार करने में सरल हो। जैसे एमसील लिए अलग अलग था तो कोई बात नहीं थी, जैसे ही मिलाए तुरंत कठोर होना शुरू हो जाएगा एमसील। तो भंडारण करने में मजबूत टिकाऊ रहे, मिक्स करने में आसान हो, सामान्य तापमान व रेंज में लगाना सरल हो, ज्वाइंट को दृढ़ता प्रदान करे, क्रीप व स्लम्प, क्रीप व स्लम्प या कोल्ड फ्लो से मुक्त रहे, संकुचन से मुक्त हो। बाद में पता चले भरे जोड़ में बाद में खुद ही सिकुड़ के निकल आया, वो नहीं होना चाहिए, संकुचन नहीं होना चाहिए। ब्लीडिंग या स्टेनिंग से मुक्त रहे, रसायनों के प्रभाव का न पड़े असर, अन्य पदार्थों के साथ मिलकर सुदृढ़ बन जाए। वेदरिंग यानी मौसम का जब प्रभाव हो और एजिंग यानी समय बीते तो उसका प्रतिरोध करे, मतलब उसमें फेल ना हो जाए। भौतिक गुणों को बनाए रखे, नियमित अनुरक्षण से मुक्त रहे, मतलब बार बार इसको मेंटेन ना करना पड़े। लास्ट चैप्टर आपका है भवनों के दोष के उपचारात्मक उपाय। मैं इसमें कुछ नहीं लिखा हूं, बस चैप्टर का नाम लिखा हूं। जानते हैं क्यों? इस चैप्टर, ये बहुत लंबा चैप्टर है, लेकिन आप इसको अपने दिमाग से शॉर्ट में समझिए। भवन के अंदर कुछ दोष आएंगे और वो दोष आने के बाद उनको ठीक करना है। ठीक कैसे करेंगे? तुम तुम जोड़ फटेगा, दरारें आएंगी, कुछ भी होगा, तुम आज तक जो पढ़े हो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में, कोई भी उपाय से उस चीज को ठीक करना, क्योंकि इसको याद करोगे, इसका क्वेश्चन आंसर ढूंढोगे, परेशान हो जाओगे। तुम बस ये देखना कि कंक्रीट फटी है, क्या कर सकते हैं, मसाला बना के भर सकते हैं। तुम वो चीज लिखना जो तुम जानते हो, क्योंकि तुम याद नहीं कर पाओगे इस चैप्टर में। इस चैप्टर में केवल हर चीज की विधि बताई गई है, दरार कैसे भरनी है, ये कैसे करना है, वो कैसे। हालांकि तुम डिटेल में पढ़ना चाहो तो ये चैप्टर लंबा है, करा सकते हैं, लेकिन नोट्स ले लेना डायरेक्टली। अगर एप्लीकेशन पर आप हैं पेड कोर्स में तो नोट्स वहां अवेलेबल है, एक बार रीडिंग लगा लेना नोट्स की, अदरवाइज फिर लास्ट में अपना दिमाग यूज करना। ये पूरा revision अगर तुमने ढंग से किया है, मैं गारंटी देता हूं फेल नहीं होगे, कुछ ना कुछ लिख के आओगे एग्जाम में। ये लास्ट मोमेंट लेक्चर था, इससे सब क्लियर हो जाएगा। अब चलो, अगर तुम्हें इस इस वीडियो से फायदा मिला हो तो कमेंट ज्यादा करोगे तो फिर अगले subject का भी ऐसा वीडियो आएगा। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। revision में बहुत सारा वीडियो नहीं पढ़ना होता है, revision मतलब ऐसी चीज जो सटीक आपको वार करे, और वो यही Class थी। दीजिए इजाजत, धन्यवाद।